हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi और m laxmikanth भारत के संविधान और राज व्यवस्था की हमारी इस सीरीज में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारा सड़सठवां ये session है। इस समय हम लोग बात कर रहे थे भारत में संविधान के भाग आठ के बारे में, केंद्र शासित प्रदेश जो आप देखते हैं यूनियन टेरिटरीज, उनके प्रशासन के बारे में। पिछले session में मैंने आपको बताया कि केंद्र शासित राज्यों का, यूनियन टेरिटरीज का प्रशासन कैसे चलाया जाता है। उसमें मुख्य रूप से हमने बात की दिल्ली के बारे में, जो कि हमारी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के तौर पर जाना जाता है। उनहत्तरवां संविधान संशोधन जो हुआ था उसके द्वारा दिल्ली के लिए एक विधानसभा की सत्तर सदस्यीय विधानसभा की व्यवस्था की गई। वहां पर एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना की गई, एक मुख्यमंत्री मंत्री परिषद की व्यवस्था की गई। तो हमने पुराने session में केंद्र शासित प्रदेश के बारे में कैसे शासन चलाया जाता है, यहाँ केंद्र का नियंत्रण होता है। केंद्र सरकार किसी भी ऐसे इलाके के लिए जो केंद्र शासित प्रदेश है उसके लिए, चाहे वहां विधानसभा है तो भी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तीनों सूची के विषय पर कानून बना सकती है। सातवीं अनुसूची के तीनों सूची पर कानून बनाने की शक्ति होती है। हालांकि यदि वहां पर मान लें कि है कोई विधानसभा, जैसे दिल्ली में है, पुदुचेरी में है, जम्मू कश्मीर में है, तो विधानसभा को राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार होता है। फिर भी केंद्र सरकार का नियंत्रण यहाँ पर हमेशा रहता है। यहाँ पर आपको प्रशासक मिल जाएगा या उपराज्यपाल मिल जाएगा या मुख्य आयुक्त मिल जाएगा। जो भी है, आपको ये बात तो समझ में आई गई होगी कि केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासन पर केंद्र का नियंत्रण किस प्रकार से रहता है। चलिए आज के session में हम लोग आगे बढ़ेंगे और आज के session में आपसे दो टॉपिक डिस्कस करूंगा। और वो दो टॉपिक कौन से? सबसे पहले देखेंगे भारत में अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन। जी हाँ, एक ऐसा चैप्टर जिसे बच्चे भूला बिसरा चैप्टर बना चुके हैं। कई सारे बच्चे भारत में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में पढ़ते ही नहीं। और आप जानते हैं कि क्यों क्यों नहीं पढ़ते? क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये समझ में नहीं आता और कई सारे बच्चों को ये गैर जरूरी लगता है। लेकिन यदि आप किसी भी बच्चे से पूछिएगा कि भारत के संविधान की पांचवी और छठी अनुसूची में क्या है, तो वो आपको बताएंगे कि पांचवी अनुसूची में कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान है, वहां पर अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के लिए प्रावधान है। अगर आप पूछेंगे छठी अनुसूची में क्या है, तो वो आपको चार राज्य गिना देंगे, गिनती के वो चार राज्य जो हर बच्चे को रटे हुए हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के संबंध में जो प्रावधान है वहां के विशेष राज्य के रूप में उनको जो अनुसूचित क्षेत्रों के प्रावधान किए गए हैं वो आपको छठी अनुसूची में मिलेंगे चार राज्यों के लिए। लेकिन इसके आगे ना बढ़िएगा, इसके आगे अगर आप बढ़ गए और आपने उनसे पूछ लिया कि जरा बताइए तो सही कि प्रावधान है क्या, पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची के बारे में जो प्रावधान है वो है क्या। हमें पता है कि असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम चार राज्य छठी अनुसूची में है, पर इसके आगे क्या, इसके आगे वो नहीं बता पाएगा, इसके आगे वो नहीं बता पाएगा क्योंकि इसके आगे कभी कोई पढ़ता ही नहीं। बहुत सारे बच्चे तो इस पूरे के पूरे चैप्टर को, इस पूरे के पूरे प्रावधानों को स्किप कर जाते हैं। हमें नहीं करना है क्योंकि हमें सब कुछ पढ़ना है। हमारा सिलेक्शन तभी होगा जब हमारा पूरा सिलेबस कवर होगा। तो हम बात करेंगे सबसे पहले तो पांचवी और छठी अनुसूची जो है भारत के संविधान की, उनमें जो राज्य हैं उनके लिए क्या विशेष प्रावधान किए गए हैं वहां अनुसूचित क्षेत्रों के लिए, जनजातीय क्षेत्रों के लिए। और उसके बाद हम बात करेंगे भारत की एक बहुत बड़ी संवैधानिक संस्था के बारे में जिसके बिना ये लोकतंत्र अधूरा है, जिसके बिना ये सब कुछ जो है बेतुका सा है, और वो संस्था है भारत का निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। हमेशा चर्चा में रहता है, कभी अपनी भूमिका को लेकर, कभी अपनी शक्तियों को लेकर, कभी अपनी कमजोरियों को लेकर, कभी चुनाव में सुधार को लेकर। हमेशा आप देखोगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक ऐसी संस्था है जो हमेशा साल भर चर्चा में रहती है। ठीक है, तो आज के session में हम बात करेंगे सबसे पहले तो अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में, जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में, और फिर हम बात करेंगे आगे जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, निर्वाचन आयोग के बारे में, भारत के प्रावधान जानेंगे, संविधान में क्या प्रावधान है निर्वाचन आयोग को लेकर। चलिए, तो आप सभी को मेरी आवाज ठीक से आ रही है? अब आपकी क्लासेस डेली फिर से 12 बजे शुरू हो जाएगी। I hope कि आपको 2-3 दिन थोड़ी प्रॉब्लम हुई होगी, लेकिन फिर भी आपने एडजस्ट किया होगा। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे फिर से 12 बजे ही session, ठीक है। चलिए, तो अनअकैडमी इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग platform है, आपको पता है, और आप इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के साथ यहाँ पर अपनी पूरी यूपीएससी की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। और अनअकैडमी ही क्यों? क्योंकि अनअकैडमी से जुड़ने के आपके पास कई सारे जो है ऑप्शन, जो है एक प्रकार से हम कहें कि बहाने या कई सारे कारण हैं। बहुत सारे एडुकेटर्स हैं, लाइव क्लासेस है, अनलिमिटेड एक्सेस है, प्रिंटेड नोट्स आपको मिलते हैं, कोर्सेज बहुत सारे हैं, चेंज करने की फ्लेक्सिबिलिटी आपको दी गई है, डाउट क्लियरिंग सेशंस हैं, प्री से लेकर इंटरव्यू तक की कंप्लीट प्रिपरेशन, वो भी एक्सपर्ट्स के साथ, under the under the expert guidance. आप देखें कि जो एक्सपर्ट्स हैं उनके गाइडेंस में आप तैयारी कर सकते हैं। तो आप इसलिए अनअकैडमी को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके लिए अभी आपके पास कई सारे ऑप्शन है। सबसे बढ़िया एक ऑप्शन आया है अनअकैडमी का मेंस का टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग प्रोग्राम 2022 के लिए। जो बच्चे मेंस 2022 की तैयारी कर रहे हैं या 2023 के लिए, वो इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज करेंगे तो ऑब्वियसली 10% का डिस्काउंट यहाँ से मिलेगा ही मिलेगा, 10% कम हो जाएगा। यदि आप चाहें तो आप ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं। अनअकैडमी आपको ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी, ठीक है, क्या करता है, ऑफर करता है। और आप इस रेफरल कोड को यूज करके इसको भी ले सकते हैं, सी के एल आई वी ई। जैसे ही सी के लाइव को आप अप्लाई करते हैं तो अनअकैडमी के किसी भी Subscription में 10% आपका पैसा कम हो जाएगा। आइकॉनिक बोनांजा एक बहुत बढ़िया ऑप्शन, क्योंकि अनअकैडमी का आइकॉनिक Subscription अपने आप में एक यूनिक फीचर है जो आपको देता है एक personal coach with daily answer writing practice. आपको हर एक कदम पर कोई हेल्प करने के लिए एक पर्सनल कोच होता है जो आपका मार्गदर्शन करता है, आपको गाइड करता है। आप आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं, इसमें आपको प्रीलिम्स की बुकलेट्स वगैरह, डेली आंसर राइटिंग वगैरह सब मिल जाएगा। और अगर आपको नॉर्मल Subscription लेना है तो आप नॉर्मल भी ले सकते हैं, 1 साल, 1.5 साल, 2 साल, 3 साल तक का। आप बस इस रेफरल कोड को याद रखिए, जब भी अनअकैडमी का कोई भी Subscription आप लें, सी के एल आई वी ई, सी के लाइव, ये मेरा रेफरल कोड है। इस कोड को यूज करने से सबसे पहले तो आपका जो अमाउंट है वो 10% कम हो जाएगा। सबसे पहले तो ये होगा कि पैसा 10% कम होगा। उसके बाद आप जितने अनअकैडमी के एडुकेटर्स हैं सबकी क्लासेस देख सकते हैं, हिंदी में देख सकते हैं, इंग्लिश में देख सकते हैं, बायलिंगुअल भी देख सकते हैं। अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिलेगा, आपको नोट्स मिलेंगे और आप चाहें तो आइकॉनिक भी ले सकते हैं। और आपको अगर एक साथ पे करने में प्रॉब्लम आ रही है, अनअकैडमी आपको लोन का भी ऑफर देता है कि आप लोन के लिए अप्लाई करें, सारा पैसा 12 किश्तों में ईएमआई में आप पे कर सकते हैं। बहुत बढ़िया ऑप्शन है, आप चाहे तो इसको भी यूज कर सकते हैं। चलिए, तो अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन हमें पढ़ना है, ठीक है। अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र हमारा चैप्टर नंबर 41, तो हम 41वें अध्याय पर आ चुके हैं और वो है आपका अनुसूचित जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन। कहां पर है, संविधान के किस भाग में है? सबसे पहले तो भाग याद करो, भाग नोट करो, भाग 10, पार्ट 10, भारत के संविधान के भाग 10, अनुच्छेद कौन सा, अनुच्छेद कौन सा, अनुच्छेद 244, 244।
इनमें आपको कुछ ऐसे क्षेत्र में जिन्हें अनुसूचित क्षेत्र कहा गया है और जनजातीय क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, इन इलाकों में प्रशासन की विशेष व्यवस्था की परिकल्पना की गई है। अब आपको ये तो पता होगा कि जैसी बीमारी वैसा इलाज है ना, तो अगर मान लीजिए कि कोई बहुत विशेष परिस्थितियां हैं तो वहां पर हमें विशेष काम करने की भी जरूरत पड़ती है। अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्रों की अपनी विशेष परिस्थितियां हैं तो यहाँ के प्रावधान भी तो विशेष होंगे ना। सामान्य प्रावधान यहाँ पर आप नहीं लागू कर सकते क्योंकि इनकी स्थिति, इनकी परिस्थिति थोड़ी अलग है, थोड़ी डिफरेंट है। संविधान की पांचवी अनुसूची की तरफ चलिए। इस संविधान में टोटल हमारे पास बारह अनुसूची है। बारह अनुसूचियां तो आप लोग पढ़ ही लेते होंगे, रट लेते होंगे, बल्कि मुझे पता है कि इस मामले में तो आप मास्टर हैं। पहली अनुसूची में संघ और उसका राज्य क्षेत्र है। दूसरी अनुसूची में आपको पता है कि जिन पदाधिकारियों के वेतन भत्ते संचित निधि पर भारित हैं उनका आपको मिल जाएगा जिक्र। तीसरी अनुसूची में हमारे यहाँ पर संविधान में जो शपथ ली जाती है कई सारे पदाधिकारियों द्वारा, उनकी शपथ का फॉर्मेट है, प्रारूप है। चौथी अनुसूची में भारत में राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का आवंटन का मामला आपको दिखाई देगा। पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची पर आज मैं बात करने वाला हूं यहाँ पर। और सातवीं अनुसूची आपको पता है केंद्र राज्य के बीच में विधायी विषयों के बंटवारे से जुड़ी हुई है। संघ, राज्य और समवर्ती तीन सूची आपको वहां पर मिल जाएगी। आठवीं अनुसूची में भारत की मान्यता प्राप्त 22 राजभाषाएं हैं। नवी अनुसूची उन्नीस सौ इक्यावन में पहले संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी, जिसमें भूमि सुधार के कानूनों को रखा गया था ताकि उनको न्यायिक पुनर्विलोकन से बचाया जा सके। दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से जुड़ी और यह बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा कोई साल नहीं जाता जब दसवीं अनुसूची को लेकर कोई ना कोई मामला ना आए। कर्नाटक में, कभी गोवा में, कभी मध्य प्रदेश में और रिसेंटली अभी महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में क्या चल रहा है इसको राजनीतिक दृष्टिकोण से मत देखिएगा। राजनेता तो अपना काम कर रहे हैं, शिवसेना क्या कर रही है, बीजेपी क्या कर रही है, एनसीपी क्या कर रही है, कांग्रेस क्या कर रही है, वो हमें मैटर नहीं। हमें ये देखना है कि संविधान के प्रावधान क्या कहते हैं, क्या हो सकता है महाराष्ट्र में आगे। आपने देखा होगा कि लगभग दो तिहाई से ज्यादा जो शिवसेना के विधायक हैं, ऐसा सुनने में आ रहा है कि वो जो है पार्टी से अलग होना, मतलब वो अपने आप को ओरिजिनल पार्टी के रूप में घोषित करना चाहते हैं या वो सरकार से अलग हो रहे हैं, सरकार अल्पमत में आ रही है। ऐसी स्थिति में आगे दल बदल के प्रावधान को लेकर क्या होगा। यहाँ एक जो है बड़ा महत्वपूर्ण आपको एक पक्ष दिखाई दे रहा होगा और वो है महाराष्ट्र के डिप्टी स्पीकर का। महाराष्ट्र में वर्तमान में स्पीकर नहीं है तो अभी आपको पता है कि उपाध्यक्ष करता है अध्यक्ष की अनुपस्थिति में काम। तो ऐसे में उपाध्यक्ष की भूमिका क्या रहती है, क्या निर्णय उनके द्वारा लिए जाते हैं, क्या विधायकों को अयोग्य ठहराया जाता है या फिर एक जो है बहुमत परीक्षण करवाया जाता है, क्या आगे होता है, इसको लगातार देखते रहिएगा और इससे क्वेश्चन बनने की संभावना हमेशा रहती है। मैंने कहा ना आपको दल बदल कानून बहुत महत्वपूर्ण कानून है। इस कानून के तहत देखो होता क्या है, मैं आपको बता दूं, छोड़ थोड़ी सी बात, अब बात निकली है तो बता ही देता हूं, काम आएगी आपके। दल बदल कानून भारत में जो पारित हुआ था 1985 में हुआ था और उसके लिए संविधान में एक नई अनुसूची जोड़ी थी, 10वीं अनुसूची। क्यों जोड़ी गई थी मालूम है? इसी परिस्थिति से बचने के लिए। दरअसल भारत में जो नेता है ना, वो कई बार क्या करते हैं कि किसी एक पार्टी से खड़े होते हैं, चुनाव में जीतते हैं और बाद में वो पाला बदल लेते हैं। मतलब ये वैसी स्थिति हो गई कि क्रिकेट टीम में आप देखा हो ना, 11-11 खिलाड़ी खेलते हैं, अब मैच में टॉस हो गया और खिलाड़ी जो है मैदान में खेलने के लिए उतर गए और ऐसे में कोई खिलाड़ी जो है पा, पाला बदल के दूसरी टीम में चले जाए कि हमें तो इस टीम से खेलना ही नहीं। तो यहाँ पर ऐसे ही आयाराम गयाराम वाले नेताओं को रोकने के लिए कानून बनाया था कि चाहे मजबूरी में ही, नैतिकता तो भारत की राजनीति से अब गायब हो चुकी है, तो नैतिकता तो आपको भारत के राजनेताओं में वर्तमान में दिखेगी नहीं, तो कम से कम मजबूरी में कानून के डर से ही पाला बदलने से वो रुक जाए कि अगर हमने किसी और पार्टी का दामन थामा, किसी और पार्टी में गए तो हमारी सदस्यता चली जाएगी, हमारी सांसदी चली जाएगी, हमारी विधायकी चली जाएगी। ये कानून इसलिए पारित हुआ था। पर इसमें एक चीज ये है कि अगर मान लीजिए कि बहुत सारे नेता ही पार्टी छोड़ना चाहे तो, तो क्या दल बदल माना जाएगा? पहले ये प्रावधान था कि अगर एक तिहाई नेता, जरा ध्यान से सुनना, अगर पार्टी के एक तिहाई नेता उससे अलग होकर निकलना चाहे तो दल बदल नहीं माना जाएगा, उनको अयोग्य नहीं ठहराया जाएगा, कम से कम एक तिहाई। बाद में हमने इसमें और संशोधन कर दिया, बाद में हमने एक तिहाई को दो तिहाई बना दिया। अब हम एक तिहाई की जगह दो तिहाई, कम से कम दो तिहाई सदस्य इस चीज के लिए राजी होना चाहिए। आ गया समझ में? वर्तमान में यह हालत है कि कम से कम दो तिहाई सदस्य जो है पार्टी से अलग होने के लिए, बाहर जाने के लिए, उसकी सदस्यता छोड़ने के लिए राजी होंगे तो दल बदल के आधार पर आप अयोग्य नहीं माने जाओगे। दूसरी बात, इस मामले में पीठासीन अधिकार की बड़ी भूमिका है। जो स्पीकर होता है, जो सभापति होता है ना, उसकी बड़ी भूमिका है। वो इस मामले में निर्णय लेता है कि दल बदल के आधार पर जो व्यक्ति है, जो सदस्य है, वो अयोग्य है कि नहीं है। हालांकि उसके निर्णय की न्यायिक समीक्षा हो सकती है, जुडिशियल रिव्यू हो सकता है।
मैं आपको संविधान के प्रावधान बता रहा हूं थोड़े से काम के, जो अभी वर्तमान की जो स्थिति महाराष्ट्र में चल रही है ना, मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ना, कई सारे बच्चे पढ़ते हैं न्यूज़पेपर में क्या पढ़े, तो न्यूज़पेपर में आपको ये नहीं देखना कि उद्धव ठाकरे साहब का क्या दिमाग चल रहा है, फडणवीस साहब का क्या चल रहा है, वो नहीं, हमें संविधान के प्रावधान समझने हैं कि आखिर यहाँ पर संविधान के अनुसार क्या-क्या ऑप्शंस बनते हैं, क्या सरकार रह सकती है, क्या सरकार जा सकती है, जाएगी तो कैसे जाएगी, डिप्टी स्पीकर की क्या भूमिका है, गवर्नर की क्या भूमिका है, क्या ये हाईकोर्ट में जा सकता है मामला, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए, तो हमारा वो मामला हम लोग फिर कभी डिस्कस कर लेंगे। अब तो जब तक एक बार क्लियर हो जाएगा ना, जिस दिन महाराष्ट्र में ये क्लियर हो जाएगा कि क्या हुआ है या क्या हुआ, तो उस दिन मैं आपको पूरा दल बदल वाला एक बार मामला वहां पर समझा दूंगा कि आखिर जो भी हुआ वो किस प्रावधान के तहत हुआ। तो सबसे पहले संविधान की पांचवी, अब हमने दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं और बारहवीं आपको पता है तिहत्तरवें चौहत्तरवें संविधान संशोधन से जुड़ी हुई। पांचवी अनुसूची में राज्यों के अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण पर चर्चा की गई, चार राज्यों को छोड़कर, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जो चार राज्य हैं वो आपको मिलेंगे छठी अनुसूची में। इन चार राज्यों को छोड़कर बाकी के जो राज्य अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र के, उनके प्रशासन और नियंत्रण के बारे में जो चर्चा है वो पांचवी अनुसूची में है। दूसरी ओर संविधान की जो छठी अनुसूची है, छठी अनुसूची में चार राज्य, और इनको याद रखना बहुत आसान है। देखो कई सारे बच्चों को तो ये याद है, पर अगर आपको दिक्कत आती है याद रखने में छठी अनुसूची में, तो इसके लिए आप इसको एक फॉर्मूला अमेत्रिमी के नाम से याद कर सकते हैं। अमेत्रिमी, अमेत्रिमी का मतलब आप खुद समझ जाओगे, अ से असम, मे से मेघालय, त्रि से त्रिपुरा और मी से मिजोरम। अमेत्रिमी जो राज्य है वो राज्य हमारी छठी अनुसूची में है और वो आपको कभी भी भूलने में नहीं आएगा अगर आप ये एक शब्द याद रख सको अमेत्रिमी का। तो ये अमेत्रिमी जो है ये प्रशासन के बारे में आपको उपबंध संविधान की छठी अनुसूची में मिलेंगे। तो मैंने आपसे क्या कहा था, मैंने आपसे कहा था कि आमतौर पर जो साधारण बच्चे होते हैं ना वो यहीं तक याद रखते हैं, बस उन्हें बस यहीं तक पता है। जो लेजेंड होते हैं या जो सच में ईमानदारी से एकदम तैयारी कर रहे हैं डीप में, उनको ये आगे की बातें भी पता होंगी कि आगे के प्रावधान कैसे हैं। ठीक है, आगे के प्रावधान समझने की कोशिश करें।
और अगर आप में से बहुत सारे बच्चे जो कि शाम रात को 10 बजे वाली ज्योग्राफी वाला session अटेंड नहीं कर रहे हैं ना, तो कर लीजिए, फ्री में है। अनअकैडमी की एप्लीकेशन पर डेली फाउंडेशन कोर्स है 2023, 24, 25 के बच्चों के लिए। मैं एकदम बेसिक से ज्योग्राफी पढ़ा हूँ, छठी क्लास की एनसीईआरटी पृथ्वी हमारा आवास, वहां से हमने शुरू किया है और अभी हम चैप्टर तीन तक आए हैं बस, अभी आप लेट नहीं हुए हैं। जल्दी से जल्दी रात को 10 बजे वाले उस session को आप आज से ही अटेंड कर सकते हैं। तो अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन कैसे चला है? दूसरे राज्यों की तुलना में अनुसूचित क्षेत्रों के साथ भिन्न रूप में व्यवहार किया जाता है, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि यहाँ परिस्थितियां अलग है तो यहाँ व्यवहार भी अलग हो जाएगा। आमतौर पर आपने देखा होगा कि जो हमारे मिलने जुलने वाले से तो उनसे हम हाय हेलो कहते हैं, जो हमारे बहुत घनिष्ठ होते हैं, ठीक है, उनके साथ जब हम मिलते हैं तो उनसे आत्मीयता से मिलते हैं, बातें करते हैं, गले मिलते हैं, खुश हो जाते हैं, उनको देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। तो वैसे ही जैसे हमारा व्यवहार अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग है ना, वैसे ही संविधान के प्रावधान भी अलग अलग क्षेत्रों के लिए अलग अलग है। देखो, यहाँ आदिम निवासी रहते हैं, वो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े होते हैं और उनके उत्थान के लिए विशेष प्रयास की आवश्यकता होती है, ये बात आपको पता है। जहां तक हम बात कर रहे हैं जनजातियों की, तो जनजातियों के बारे में आप सभी जानते हैं कि उनकी अपनी एक खास संस्कृति रही है, परंपरा रही है और उनकी एक व्यवस्था रही है। लेकिन इस सबके बावजूद भी इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि जनजाति लोग बहुत ज्यादा पिछड़े भी होते हैं। कारण यह कि उनमें शिक्षा का स्तर बहुत निम्न होता है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी रूढ़िवादिता के भी वो कई बार शिकार हो जाते हैं। वैसे जनजातीय लोग हमारे समाज के लिए बहुत जरूरी है, बहुत आवश्यक है, क्योंकि वो लोग हमारे प्राकृतिक संपदा को सहेजने में, संरक्षित करने में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो जनजाति लोग जो होते हैं, जनजातीय लोगों को आपको पता है कि एक तो सामाजिक आर्थिक रूप से वो पिछड़े होते हैं, है ना, जंगलों में रहते आए हैं, उनके घर भी आपने देखा होगा कि कच्चे घास फूस के घर बने होते हैं, झोपड़ी टाइप के बने होते हैं, उनके पास बहुत ज्यादा संपत्ति भी नहीं होती है, ठीक है, और भोले भाले भी होते हैं। अतः राज्यों में चलने वाली सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था अनुसूचित क्षेत्रों में लागू नहीं होती और केंद्र सरकार की इन क्षेत्रों के प्रति अधिक जिम्मेदारी होती। अब जितनी भी योजनाएं बनाई जाती है ना, उनमें से बहुत सारी योजनाएं इन इलाकों में लागू नहीं हो पाती, उसका फायदा इन तक नहीं पहुंच पाता। कई बार इनकी अशिक्षा, कई बार इनमें जागरूकता का अभाव और कई बार ये मुख्य धारा से अलग है, ये भी एक कारण है। अभी आपने देखा होगा कि भारत में एक राष्ट्रपति के लिए एक जनजातीय महिला जो है हमारे यहाँ, उनका नाम सामने आया और पूरा देश कैसे खुश हो गया। क्यों खुश हो गया? क्योंकि एक बहुत बड़ी बात है, आजादी के इतने साल हो गए हमें आजाद हुए को, आज तक भी अनुसूचित जनजाति का कोई राष्ट्रपति भारत में नहीं बन सका है। तो एक प्रकार से उस वर्ग का वहां तक जाना, सत्ता के देश के शीर्ष पद पर जाना, ये बताता है कि भारत सभी वर्गों का ध्यान रखता है। भारत में समाज के सबसे निचले तबके के लोगों के बारे में भी ध्यान रखा जाता है और यहाँ हर व्यक्ति को ये अवसर है कि वो सत्ता के शीर्ष पद तक चला जाए। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो कि इनके लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं इसी कारण से। विशेषता क्या है? पांचवी अनुसूची में, पांचवी अनुसूची में जो प्रशासन की विशेषताएं उनको समझने की कोशिश करिए। नंबर एक, कौन करता है घोषणा? अच्छा, कौन घोषणा करता है किसी इलाके को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने की, कि आज से इस दिनांक से ये इलाका अनुसूचित क्षेत्र कहलाएगा? कौन करता है? The president of India. Bharat के राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं। सबसे पहले ये पॉइंट याद रखना, घोषित करने का अधिकार महामहिम राष्ट्रपति जी को है कि वो किसी भी क्षेत्र को, भारत के किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं। मतलब एक बार वो घोषणा कर दे, फिर उसके बाद वहां पर प्रावधान विशेष हो जाएंगे। जैसे आपको पता है कि हमारे एक प्रावधान है धन विधेयक को लेकर, कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, इसको घोषित करने का अधिकार किसको है? लोकसभा के अध्यक्ष को। स्पीकर किसी विधेयक को धन विधेयक घोषित कर सकता है यदि उसे लग रहा है तो। एक बार यदि लोकसभा के अध्यक्ष ने किसी विधेयक को धन विधेयक घोषित कर दिया तो आप सभी को पता है कि फिर उस विधेयक का पूरा के पूरा रुतबा ही चेंज हो जाता है। वो एक आम से, एक साधारण से एक वीआईपी विधेयक बन जाता है, एक खास विधेयक बन जाता है जिसके लिए कोई विशेष प्रक्रिया है। वैसे ही यहां पर आप देखोगे कि राष्ट्रपति किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं। राष्ट्रपति को संबंधित राज्य के राज्यपाल के साथ परामर्श करके किसी अनुसूचित क्षेत्र के इलाके को बढ़ाने या घटाने, सीमाओं को बदलने और इस तरह के नामों को बदलने का भी अधिकार है। आमतौर पर आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ किसी राज्य का नाम बदलना हो, किसी राज्य की सीमा में परिवर्तन करना हो, मैंने आपको फिदा वाला फॉर्मूला बताया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन में किसी भी राज्य के पुनर्गठन का अधिकार संसद को है। जस्ट लाइक that, वैसे ही किसी अनुसूचित क्षेत्र में परिवर्तन का अधिकार भारत के राष्ट्रपति को है। समझ गए आप लोग? भारत के राष्ट्रपति किसी भी अनुसूचित क्षेत्र का क्या कर सकते हैं? क्षेत्रफल बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, उसकी सीमा में परिवर्तन कर सकते हैं, उसके नाम में भी परिवर्तन कर सकते हैं, लेकिन ऐसा वो राज्यपाल के परामर्श से करते हैं।
आगे समझ में? इसके लिए वो क्या करते हैं, उस संबंधित राज्य के, जिस भी राज्य के ये अनुसूचित क्षेत्र की बात मैं कर रहा हूं, उस राज्य के राज्यपाल से वो परामर्श करते हैं, सलाह लेते हैं। फिर राष्ट्रपति संबंधित राज्य के राज्यपाल की सलाह पर ऐसे क्षेत्रों के नामों को रद्द करने के लिए नया आदेश भी दे सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि ये पावर जो है अल्टीमेटली वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास में है और वो इस तरह का निर्णय राज्यपाल की सलाह पर। पहला वाला समझ में आ गया। किसी को भी पांचवी अनुसूची के विशेषताओं में ये पहला प्रावधान, किसी को दिक्कत तो नहीं? भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह अनुसूचित क्षेत्र की घोषणा करे, उनके इलाकों को चेंज करे, नाम बदल सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं सीमाओं में, क्षेत्रफल को कम ज्यादा कर सकते हैं, ये सब कुछ क्लियर। चलिए तो अब हम बात करेंगे, अब हम बात करेंगे दूसरे पॉइंट की तरफ। पहला वाला देखो, इस क्लास को करने के बाद किसी भी बच्चों को कभी पांचवी अनुसूची के किसी प्रावधान में कोई दिक्कत नहीं आएगी, बस ध्यान से समझते रहो। ये पहला हो गया। दूसरा, यहां पर अगर आपको अगर लगेगा कि केंद्र और राज्य की कार्यकारी शक्ति कैसी होगी, जैसे क्या बाकी इलाकों में जैसे हमारी कार्यपालिका शक्तियां केंद्र सरकार राज्य सरकार की है, क्या इन इलाकों में भी केंद्र और राज्य सरकार की कार्यकारी शक्तियां वैसी ही हैं? क्या उसी प्रकार से यहां भी लागू होगी? ठीक है, राज्य की कार्यकारी शक्ति उनके राज्य के अंदर अनुसूचित क्षेत्रों में भी लागू होती है। ऐसे क्षेत्रों के लिए राज्यपाल पर विशेष जिम्मेदारी होती है। तो जो राज्य की मुख्यमंत्री मंत्री परिषद होती है ना, कार्यपालिका, जैसे बाकी पूरे राज्य के लिए उनके पास जो शक्तियां हैं वैसी ही शक्तियां उनकी वो शक्तियां अनुसूचित क्षेत्रों पर भी लागू होती है, लेकिन इस मामले में राज्यपाल को थोड़ी सी विशेष जिम्मेदारी दी गई है। ठीक है, राज्यपाल ऐसे क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में राष्ट्रपति को वार्षिक रिपोर्ट देता है। मतलब एक और चीज, जैसे आपने पढ़ा होगा कि हमारे यहाँ जितने आयोग बनते हैं, चाहे यूपीएससी हो गया, नियंत्रक महालेखा परीक्षक हो गया, आपका अनुसूचित जाति आयोग, जनजाति आयोग, या आपने मानवाधिकार आयोग पढ़े होंगे, सारे आयोग साल भर क्या किया, साल भर जो कुछ भी किया है उसकी एक रिपोर्ट बना के भारत के राष्ट्रपति को प्रस्तुत करते हैं। हम क्या बोलते हैं उसे? हम उसे कहते हैं बेटा वार्षिक प्रतिवेदन। क्या कहते हैं? वार्षिक प्रतिवेदन। तो लगभग लगभग हर आयोग भारत के राष्ट्रपति को अपना वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करते हैं कि नहीं करते हैं?
वैसे ही भारत में राज्यों के राज्यपाल की ये ज़िम्मेदारी है कि अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में वो राष्ट्रपति को वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करे, सालाना एक रिपोर्ट बनाए कि पूरे साल भर में इन क्षेत्रों के प्रशासन को लेकर क्या-क्या किया गया है ये बताए। या जरूरी नहीं कि साल में, जब राष्ट्रपति चाहे तब भी हो सकता है। अगर राष्ट्रपति छह महीने में उनसे कहे कि मुझे रिपोर्ट प्रस्तुत करो तो छह महीने में भी करनी पड़ेगी, ठीक है। यार जब राष्ट्रपति इन क्षेत्रों के बारे में जानना चाहें, ऐसे क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में राज्यों को निर्देश देना केंद्र की कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत है। मैंने आपको केंद्र राज्य संबंध पढ़ाए थे। केंद्र राज्य संबंध में मैंने आपको बताया था कि केंद्र के पास में शक्ति है कि वो राज्य को कुछ मामलों में निर्देश दे सकती है और राज्य को वो मानना जरूरी है। यदि कोई राज्य केंद्र की कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत उसके आदेशों को मानने से मना करता है, वहां राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है, तीन सौ छप्पन लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर उस क्षेत्र के प्रशासन के बारे में राज्यों को निर्देश देना केंद्र की कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत आता है। चलिए, ये दूसरा पॉइंट भी याद हो गया। तीसरा पॉइंट बड़ा महत्वपूर्ण है। तीसरा पॉइंट है जनजातीय सलाहकार परिषद। दरअसल भारत के संविधान में जो अनुसूचित क्षेत्र बताए गए ना, वहां पर आपको मिलेगी एक जनजातीय सलाहकार परिषद। दरअसल ये पूरा मैंने आपसे कहा मामला जनजाति से जुड़ा हुआ है, तो जनजाति के उत्थान के लिए, जनजाति के भले के लिए, उनके हितों के लिए कोई तो है ना जो सलाह देने वाला हो। जैसे हमारे यहाँ महिला आयोग बनाया गया है महिलाओं के लिए, जैसे हमारे यहाँ पर अनुसूचित जाति आयोग बनाया गया है, जनजाति आयोग बनाया है, वैसे ही इन इलाकों में जनजातीय सलाहकार परिषद बनाई गई है। इसको समझना बहुत जरूरी है। अगर आप ये समझ जाओगे ना तो आपको बहुत सारी चीजें अपने आप क्लियर हो जाएगी। ऐसे राज्य जिनके अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्र हैं, तो सबसे पहले तो जो राज्य जो जिन जिन में हमने कहा कि अनुसूचित क्षेत्र घोषित किए, अभी मैंने बताया घोषित कौन करेगा, राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति ने जिन जिन राज्यों में अनुसूचित क्षेत्र घोषित किए हैं उन राज्यों की बात हो रही है, वहां पर एक जनजाति सलाहकार परिषद का गठन किया जाता है जो अनुसूचित जनजातियों के कल्याण और उत्थान के लिए सलाह देती है। ठीक है, तो एक जनजाति सलाहकार परिषद वहां पर गठित की जाएगी जो कि भारत के राष्ट्रपति को सलाह देगी किसके लिए, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजा सॉरी जनजाति के कल्याण और उत्थान के लिए। इस जनजाति सलाहकार परिषद में भी परिषद है तो इसमें कुछ सदस्य तो होंगे। इस परिषद में होते हैं कुल बीस सदस्य। ये आपको नोट कर लेना है, नोट कर सकते हो चाहो तो।
जनजाति सलाहकार परिषद में कुल 20 सदस्य होते हैं, जिनमें तीन चौथाई सदस्य राज्य विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधि होने चाहिए। तीन चौथाई कितना होता है? 20 का तीन चौथाई निकाल के जरा मुझे बताओ, तो 20 का तीन चौथाई होता है 15, 15। तो 20 में से कम से कम आप देखेंगे 15 जो सदस्य हैं 75% है ना, तीन चौथाई का मतलब होता है 75%। तो ये जो 15 सदस्य होंगे, ये जो 75% सदस्य होंगे, ठीक है, ये उस राज्य की विधानसभा में जनजाति के प्रतिनिधि होते हैं। इस तरह की परिषद। अब एक क्वेश्चन अगर आपसे कभी पूछे एग्जाम में तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, क्या जनजातीय सलाहकार परिषद सिर्फ उन राज्यों में गठित की जा सकती है जहां अनुसूचित क्षेत्र है? मतलब मैं आपसे अगर ये पूछूं कि संविधान की पांचवी और छठी अनुसूची में जो राज्य हैं उनको छोड़कर, ध्यान से सुनना, संविधान की पांचवी और छठी अनुसूची के राज्यों को छोड़कर क्या किसी और राज्य में भी जनजाति सलाहकार परिषद गठित हो सकती है? आंसर बताओ, हाँ या ना, हो सकती है कि नहीं? तो इसका आंसर आपको याद रखना है, इसका आंसर है यस। संविधान के इन अनुसूचित क्षेत्र वाले राज्यों को छोड़कर उन राज्यों में भी ये परिषद गठित की जा सकती है जहां अनुसूचित जनजातियां तो हैं लेकिन अनुसूचित जनजाति क्षेत्र नहीं है। मतलब वहां पर अनुसूचित जनजातियां हैं लेकिन राष्ट्रपति ने उसको अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के तौर पर घोषित नहीं किया। जैसे एग्जाम्पल ले लो आप केरल का, ठीक है, केरल हमारे यहाँ पर पांचवी छठी अनुसूची में नहीं आता, लेकिन केरल में यदि जनजाति है तो केरल में भी एक अनुसूचित जनजाति परिषद का गठन किया जा सकता है। आ गया समझ में? फिर कानून की बात करते हैं, इन क्षेत्रों में कानून को लागू करने के बारे में समझो, कैसे लागू हो सकते हैं नहीं हो सकते वो आपको बताता हूं, ठीक है। इन क्षेत्रों में राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह संसद या राज्य विधानमंडल के किसी विशेष अधिनियम को अनुसूचित क्षेत्रों में लागू न करे या कुछ परिवर्तन और अपवाद के स्वरूप उसे लागू करे। तो अब जैसे कोई कानून है जो संसद ने बनाया है, कोई कानून है जो राज्य की विधानसभा ने बनाया है, तो राज्यपाल के पास एक विशेष अधिकार होता है इन इलाकों को लेकर। राज्यपाल के पास एक विशेष अधिकार ये होता है कि इन इलाकों में वो उस कानून को वैसे भी लागू कर सकता है, कुछ अपवाद स्वरूप लागू कर सकता है, कुछ परिवर्तन के साथ लागू कर सकता है या लागू नहीं भी कर सकता है।
आपको याद होगा हमने पढ़ा था तिहत्तरवां संविधान संशोधन, याद है आपको? तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम मैं आपको पढ़ा चुका हूं उन्नीस सौ बानवे का। इसके द्वारा हमने पंचायतों की एक एक बात समझी है, है ना। अब मुझे याद बताओ आप लोग कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के बाद मुझे आपको पंचायतें पढ़ाने के बाद पेसा एक्ट पढ़ाने की क्या जरूरत पड़ी थी? मैंने आपको एक पेसा एक्ट पढ़ाया था ना। हाँ हाँ हाँ, याद आ गया होगा। अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायती राज कानून को विस्तार करने के लिए, दरअसल तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो था ना, तिहत्तरवां संविधान संशोधन आपको पता है कि ये अनुसूचित क्षेत्रों में लागू नहीं होता था। अनुसूचित क्षेत्रों में भी पंचायती राज की स्थापना के लिए, उनको भी स्थानीय स्वशासन देने के लिए, जनजातियों को भी अपने ऊपर शासन करने का अधिकार देने के लिए हमने एक पेसा एक्ट पारित किया और तिहत्तरवें संविधान संशोधन को हमने वहां भी लागू कर दिया। आया समझ में? चलिए, तो ये अनुसूचित क्षेत्रों का जो प्रशासन है उसमें कानून के बारे में आप समझ गए होंगे कि राज्यपाल अनुसूचित क्षेत्र में संसद या विधानसभा के किसी कानून को हो सकता है कि विशेष अधिनियम उसको लागू ना करे या किसी परिवर्तन के साथ लागू कर सकता है। राज्यपाल अनुसूचित क्षेत्रों में शांति और अच्छी सरकार के लिए जनजाति सलाहकार परिषद से विचार विमर्श का नियमन बना सकता है। अभी मैंने आपसे बताया कि जहां पर अनुसूचित क्षेत्र है वहां पर जनजाति सलाहकार परिषद भी है। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कितने सदस्य होते हैं। इतनी देर तो नहीं बोलोगे, इतनी जल्दी तो आप नहीं बोलोगे, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस तो नहीं होगा आपका। अभी अभी मैंने आपको बताया था जनजाति सलाहकार परिषद में सदस्य कितने सदस्य होते हैं, जनजाति सलाहकार परिषद में कितने सदस्य होते हैं। देखो ये गड़बड़ कर दी, इतनी सी देर में गड़बड़ कर दी। जनजाति सलाहकार परिषद में 20 सदस्य होते हैं भाई, 15 तो उसमें से मैंने बताया था कि कौन से होंगे, पर होते 20 हैं, 15 थोड़े ना होते हैं, होते तो 20 हैं। ठीक है, अनुसूचित क्षेत्रों में जो जनजाति सलाहकार परिषद होती है उसमें 20 सदस्य होते हैं। और ये पॉइंट वहीं से जुड़ा है कि राज्यपाल जनजाति सलाहकार परिषद से विचार विमर्श का नियम बना सकता है कि आप जनजातीय सलाहकार परिषद से विचार विमर्श करके जो है काम करें, इस तरह का कोई नियम राज्यपाल बना सकता है। संविधान अपेक्षा करता है कि राष्ट्रपति राज्य में अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए अनुसूचित क्षेत्रों के प्रबंधन के लिए एक आयोग का गठित करे।
ये भी आपको पता है कि राष्ट्रपति जी को इस तरह का अधिकार है कि वो अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए, उनके क्षेत्रों के प्रबंधन के लिए एक आयोग का गठित कर सकते हैं। इस तरह का आयोग का गठन कभी भी वो कर सकते हैं, बशर्ते कि संविधान की शुरुआत को कम से कम 10 साल हो गए। तो आजादी के बाद जब संविधान हमारा लागू हुआ 1950 में, तो उसके 10 साल के बाद 1960 के बाद राष्ट्रपति को यह अधिकार था कि वो कभी भी अनुसूचित जनजाति के कल्याण और अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों के प्रशासन के लिए एक आयोग का गठन कर सकते हैं और इस तरह का आयोग 1960 में गठित हुआ भी था। क्या आप जानते हैं 1960 में, 1960 में इस तरह के एक आयोग का गठन किया गया। इसकी अध्यक्षता की थी यूएन ढेबर, यूएन ढेबर के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी और 1961 में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। ये 1960 की बात है। इसके 40 साल के बाद 2002 में, लगभग चार दशक के बाद दूसरे आयोग का गठन भी किया गया। 2002 में दिलीप सिंह भूरिया की अध्यक्षता में आपको पता होगा इस तरह के दूसरे आयोग का गठन किया गया। ठीक है, अभी तक दो आयोगों का गठन राष्ट्रपति जी इस मामले में कर चुके हैं। पहला 1960 में यूएन ढेबर की अध्यक्षता में और दूसरा 2002 में दिलीप सिंह भूरिया की अध्यक्षता में। 2004 में इस आयोग ने भी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी। तो ये आ गया आपका जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन। अब जरा पांचवी अनुसूची की बात चलते हैं छठी अनुसूची की तरफ। जैसे पांचवी अनुसूची का प्रशासन हमने देखा, छठी अनुसूची में चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, जो मैंने अभी आपसे कहा था। तो भारत के संविधान की छठी अनुसूची में जो चार उत्तर पूर्वी राज्य हैं, एक बार फिर से बता रहा हूं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम जो है, इनके जनजातीय क्षेत्रों में विशेष प्रावधानों का वर्णन आपको मिलेगा छठी अनुसूची में। कारण क्या है? आप में से कई लोगों को कभी इस तरह का क्वेश्चन दिमाग में आया है, कुछ ऐसा डाउट आया है कि जब जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन पांचवी अनुसूची में रखा गया या किया गया है तो छठी अनुसूची की जरूरत क्यों पड़ी? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम को अलग क्यों रखा गया? इन चार राज्यों के लिए भी पांचवी अनुसूची में व्यवस्था कर देते, एक नई अनुसूची इन चार राज्यों के लिए जोड़ने की क्या जरूरत थी? पहले तो बताओ, क्या इस तरह का क्वेश्चन कभी दिमाग में आया है? बताओ, आया? नहीं आया, सोचा ही नहीं होगा कभी तो। तो इन्होंने क्या किया है संविधान में कि ये जो चार राज्य हैं इनके लिए हमने अलग से प्रावधान छठी अनुसूची में किया है, और उसका कारण यह है कि इन राज्यों के जो अन्य लोग हैं उनकी जीवनचर्या में यहाँ की जनजातियां घुल मिल नहीं पाई। बाकी राज्यों और यहाँ की जनजातियों में अंतर क्या है? देखो, बाकी राज्यों की जो जनजातियां हैं, जैसे आप मध्य प्रदेश में रहते हो ना, मध्य प्रदेश में आप सभी जानते हैं कि भारत की सबसे ज्यादा जनजाति संख्या कहाँ है? मध्य प्रदेश में। अगर हम जनसंख्या के रूप में बात करें तो इस देश की सबसे ज्यादा जनजातियां भारत के हृदय प्रदेश में मध्य प्रदेश में रहती है। मध्य प्रदेश में जो जनजातियां हैं आपको पता है वो वहां की जनता के साथ घुल मिल चुकी हैं, मतलब वहां की जनजाति और आम जनता लगभग एक जैसी अब हो चुकी है, बहुत अंतर उसमें नहीं मिलेगा आपको। ऐसा ही बाकी राज्यों में भी है। इन चार राज्यों की परिस्थितियां थोड़ी सी अलग है, ठीक है। इन चार राज्यों में क्या है ना कि इन चार राज्यों की जो जनजाति है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की, यहाँ की जनजाति अभी भी वहां की आम जनता के साथ घुल मिल नहीं पाई है, वो अभी भी उनका मामला अलग ही चल रहा है। ये कारण है कि इन्होंने चार राज्यों के लिए एक और अलग से प्रावधान किए। फिर तो संविधान की छठी अनुसूची में क्या है, अब जरा एक बार बात कर लें संविधान की छठी अनुसूची के ऊपर। संविधान की छठी अनुसूची के अंतर्गत प्रशासन की विशेषताएं क्या क्या है। नंबर एक, असम, मेघालय, त्रिपुरा, देखो पांचवी करवा चुका हूं, पांचवी अनुसूची के प्रावधान और उनकी विशेषताएं हमें याद हो गई होंगी। छठी अनुसूची के बारे में अब समझेंगे कि छठी अनुसूची में क्या है। इन चार राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों में स्वायत्त शासी या स्वशासी जिलों का गठन किया गया है, लेकिन वो संबंधित राज्य के कार्यकारी प्राधिकार के बाहर नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि इन चार राज्यों में कुछ जिले ऐसे हैं जो यहाँ की जनजातियों के जिले हैं, वहां पर बनाई गई है स्वशासी जिले। स्वशासी जिले मतलब कि उन जिलों को बाकी जिलों की अपेक्षा थोड़ा ज्यादा अधिकार दिया गया है। इसको सबसे अच्छा अगर आपको समझना हो तो भारत में दो तरह की कंपनियां हैं। एक सरकारी कंपनियां भारत में आपको पता है कि दो तरह की है, एक साधारण कंपनी और दूसरी महारत्न कंपनी। आप ये देखोगे कि साधारण कंपनी पर भी सरकार का अधिकार है, महारत्न कंपनी पर भी सरकार का अधिकार है। तो साधारण और महारत्न में अंतर क्या है? एक साधारण सरकारी कंपनी में और एक महारत्न कंपनी में अंतर क्या है? अंतर इतना है कि महारत्न कंपनी को अपने लिए कुछ निर्णय लेने का अधिकार है। ये बात आपको पता होगी, पांच हजार करोड़ रुपए तक के निवेश के फैसले, एक महारत्न कंपनी का दर्जा अगर किसी को मिल जाए, टैग मिल जाए, तो महारत्न कंपनी पांच हजार करोड़ तक के निवेश के फैसले खुद से ले सकती है, सरकार से पूछे बगैर। वहीं एक साधारण कंपनी को यह अधिकार नहीं है कि वो अपने ऐसे कोई फैसले खुद से ले सके, वहां सरकार का नियंत्रण ज्यादा है।
समझ गए? अगर आपको महारत्न कंपनी और साधारण कंपनी का मतलब समझ में आ गया होगा तो यह भी समझ में आ जाएगा। बाकी जिलों पर सरकार का नियंत्रण थोड़ा ज्यादा होता है और जो इन चार राज्यों में स्वशासी जिले हैं, है तो वो भी सरकार के अंडर में, पर वहां पर उनको थोड़े से अधिकार ज्यादा दिए गए। आया समझ में कि नहीं? आई होप कि आपको इस एग्जाम्पल समझ में, एक तो है ना दुनिया भर की बातें करोगे कमेंट में, लेकिन कमेंट में बताते नहीं हो कि आया कि नहीं आया। अब मैं अगर एक अंतर्यामी व्यक्ति होता ना, मैं आंख बंद करके पता कर लेता कि आपको आ गया, तो फिर मैं आपसे कभी पूछता ही नहीं। समस्या ये है कि यहाँ पर हमारा आई टू आई कॉन्टेक्ट तो है नहीं, ठीक है। अगर आप मेरे सामने बैठे होंगे तो मैं सब समझ जाऊंगा आपकी आंखों को देख के कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। लेकिन अब दिक्कत क्या है ना कि यहाँ पर आप मुझे देख पा रहे हो और मैं आपको नहीं देख पा रहा, तो आपके कमेंट ही एक वो जरिया होता है जो हमारे बीच एक संवाद, एक कम्युनिकेशन की स्थापना करता है। यहाँ बच्चे मुझसे बात करने की अपेक्षा दूसरों से बात करने में बड़े इंटरेस्टेड होते हैं ना, सर से क्या बात करना, ये तो पढ़ाएंगे चले जाएंगे। तो थोड़ा सा है ना, अपने जो भी आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है उस मामले को मेरे साथ साझा करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ये चार राज्यों के बारे में आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जनजातीय क्षेत्रों में स्वशासी जिलों का गठन किया गया है, लेकिन वो संबंधित राज्य की कार्यकारी प्राधिकार के बाहर नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि वो पूरे तरीके से अपनी मनमानी कर सकते हैं, ठीक है। अब दूसरे पॉइंट को समझो। इन राज्यों में, इन चारों राज्यों में स्वशासी जो जिले हैं, राज्यपाल जो है उसको यह अधिकार है कि वो स्वशासी जिलों को स्थापित या पुनर्स्थापित कर सकता है। अतः राज्यपाल इनके क्षेत्रों को बढ़ा या घटा सकता है, नाम परिवर्तन कर सकता है, सीमाएं निर्धारित कर सकता है। ये जैसे अभी मैंने बताया था राष्ट्रपति का अधिकार पिछली बार पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसका है? भारत के राष्ट्रपति का। यहां पर देखो वैसे ही आपको है कि किसी भी राज्य में स्वशासी जिलों को कौन गठित करेगा? इन चार राज्यों में स्वशासी जिलों को गठित करने का अधिकार राज्यपाल को है, ठीक है। इन चारों राज्यों के राज्यपाल, असम के राज्यपाल को, मेघालय के राज्यपाल को, त्रिपुरा के राज्यपाल को और मिजोरम के राज्यपाल को यह अधिकार है कि वो अपने राज्य में स्वशासी जिलों को स्थापित कर सकते हैं, उनका दायरा बढ़ा सकते हैं, उनका नाम परिवर्तन कर सकते हैं, स्थापित या पुनर्स्थापित कर सकता है, उन क्षेत्रों को राज्यपाल बढ़ा या घटा सकता है, नाम परिवर्तन कर सकता है या सीमा परिवर्तन या निर्धारित कर सकता है। तो यहां पर राज्यपाल को यह अधिकार दे दिया गया।
बस यहाँ आपको राज्यपाल और वहाँ राष्ट्रपति। अगर स्वशासी जिले में विभिन्न जनजातियाँ हैं तो राज्यपाल जिलों को विभिन्न स्वशासी प्रदेशों में विभाजित कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि उन स्वशासी जिलों में बहुत सारी अलग-अलग जनजातियाँ हैं, जैसे जनजातियाँ भी अलग-अलग हो सकती है ना, एक ही जनजाति उसे जरूरत तो है नहीं। मान लीजिए कि उस जिले में, उस डिस्ट्रिक्ट में कई सारी जनजातियाँ हैं, तो राज्यपाल उस जिलों को भी कई सारे इलाकों में बांट सकते हैं, जैसे ए बी सी डी। हमारा शहर बटा होता है ना, sector A, sector B, sector C, sector D में। वैसे ही आप ये समझ जाओगे कि अगर उस स्वशासी जिले में, एकदम शांति से समझो, सब समझ में आएगा। अगर सबसे पहले तो शुरुआत कहां से, शुरुआत अगर आ गई तो सब समझ में आ जाएगा। शुरुआत कहां से करेंगे, शुरुआत कहां से करें, देखो शुरुआत ये करेंगे कि राज्यपाल को ये अधिकार है कि वो इन चार राज्यों में स्वशासी जिलों का गठन कर सकता है, ठीक है। दूसरी बात, स्वशासी जिलों के नाम परिवर्तन, सीमा परिवर्तन, ये सब काम भी राज्यपाल कर सकते हैं। तीसरी बात, अगर उस स्वशासी जिले में एक से ज्यादा जनजातियाँ हैं तो राज्यपाल उस जिले को कई सारे प्रदेशों में, मतलब क्षेत्रों में बांट सकता है, ठीक है। तो ये आपका तीसरा पॉइंट भी आ गया होगा आपको समझ में। फिर अगला देखो, प्रत्येक स्वशासी जिले के लिए एक जिला परिषद होगी। जैसे मैंने आपको पिछले वाली में बताया था, पांचवी अनुसूची में क्या था, एक जनजातीय सलाहकार परिषद। देखो आपने अभी रिसेंटली एक न्यूज पढ़ी होगी और वो न्यूज ये थी कि अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश पांचवी अनुसूची से निकल के छठी अनुसूची में जाना चाहता है। मतलब अब वो इन चार राज्यों की कैटेगरी में आना चाहता है, पांचवा राज्य बनना चाहता है यहाँ का, उस सूची को छोड़कर। ये बात आपने न्यूज़पेपर में पढ़ी होगी, मैंने करंट अफेयर का एक session लिया था पॉलिटी का, वहाँ भी बताया था कि अरुणाचल छठी अनुसूची में आना चाहता है। तो अरुणाचल छठी अनुसूची में आना चाहता है तो इसके क्या प्रावधान है वो आपको पता है। अरुणाचल की विधानसभा पारित करेगी और संसद साधारण बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करके उसको छठी अनुसूची में डाल सकती है। कोई बहुत बड़ी बात नहीं। हमारी संसद को चुटकी बजाने जैसा काम आसान नहीं है। फटाक से एक जो है विधेयक साधारण बहुमत से संसद में पारित होगा और अरुणाचल प्रदेश जो है पांचवी से छठी में आ जाएगा। लेकिन छठी में है क्या, वही तो समझना है कि छठी अनुसूची में, छठी अनुसूची में अगर अरुणाचल आ गया तो अरुणाचल प्रदेश में जनजाति सलाहकार परिषद की जगह ये जिला परिषद हो जाएगी। यहाँ भी स्वशासी जिले गठित हो जाएँगे, यहाँ भी क्या हो जाएगा, जिला परिषद आ जाएगी। तो हर स्वशासी जिले के लिए एक जिला परिषद होगी। जैसे वहाँ जनजाति सलाहकार परिषद, यहाँ पर एक जिला परिषद होती है। आ गया।
एक जिला परिषद बनेगी जो 30 सदस्यों से मिलकर, देखो अब आपको सब समझ में आ जाएगा। I know कि आप में से बहुत सारे बच्चे पहली बार इस तरह के प्रावधानों से मुखातिब हैं, है ना, कहीं भी आपने शायद पढ़े नहीं होंगे। जनजातीय सलाहकार परिषद में कितने सदस्य होते हैं अब आप बता सकते हो, 20। एक स्वशासी जिले की जिला परिषद में कितने सदस्य होते हैं? 30, 20, 30। तो यहां आपको मिलेंगे स्वशासी जिले की जिला परिषद होगी और वो 30 सदस्यों से मिलकर बनेगी, जिसमें राज्यपाल द्वारा सदस्य नामित किए जाएंगे, ठीक है, 4 सदस्य राज्यपाल के द्वारा और 26 सदस्य वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित किए जाएंगे। इसकी संरचना भी समझ लो, इसकी संरचना भी समझ लो। यहां पर हमने देखे कि एक जिला परिषद जो होगी स्वशासी जिले की, उसमें 30 सदस्य हैं। 30 सदस्य को दो भागों में बांटो, 26 प्लस 4, ये 4 सदस्य वहां के राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाएंगे, नामित किए जाएंगे, और 26 सदस्यों का होगा चुनाव जनता के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर। वयस्क, जैसे बहुत आसान, नगर पालिका के चुनाव होते हैं कि नहीं होते? सेम नगर पालिका के चुनाव मैंने आपको बताए थे कि वहां की जनता प्रत्यक्ष रूप से वयस्क निर्वाचन के द्वारा, वयस्क जो है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर नगर पालिका के सदस्य चुनते हो कि नहीं चुनते हो? इन इलाकों में जिला परिषद के सदस्य वैसे ही जो है 26 सदस्य जनता चुनेगी प्रत्यक्ष निर्वाचन से, और 4 सदस्य वहां के राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाएंगे। कार्यकाल कितना होगा? 5 साल। कितना होता है नगरपालिका का कार्यकाल? सेम कार्यकाल, tenure will be for 5 years, ठीक है, कार्यकाल होगा 5 साल का। मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मैं कुछ ऐसा टॉपिक पढ़ाता हूं ना जो बहुत सारे लोग नहीं पढ़ाते या बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। ऐसी चीज जो हर जगह मिल जाती है उसकी उतनी वैल्यू नहीं है, ऐसी चीज जो बहुत कम मिलती है, रेयर है, वो आपके पास हो तो बड़ी बात है, क्योंकि वो आपको दुनिया से अलग करती है, है ना। तो यहां पर निर्वाचित सदस्यों का कार्यकाल 5 साल का होता है अगर उस परिषद को पहले भंग नहीं किया गया है तो। अब चूंकि परिषद जैसे नगरपालिका में भी आपको पता है कि नगरपालिका में 5 साल का कार्यकाल होता है और पहले चाहे तो 5 साल के पहले ही भंग कर दो नगरपालिका को, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ परिषद का कार्यकाल 5 साल का होता है और इसके सदस्यों को मतलब पहले भी भंग कर सकते हैं, और जो मनोनीत सदस्य हैं वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, उनका कोई फिक्स कार्यकाल नहीं है। मनोनीत सदस्यों को राज्यपाल कभी भी एनी टाइम कभी भी हटा सकता है, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, कभी भी हटा सकता है।
प्रत्येक स्वशासी क्षेत्रों में अलग प्रादेशिक परिषद भी होती है, ये भी ध्यान रखना। जिला और प्रादेशिक दो परिषद हो गई, एक जिला परिषद होती है, एक प्रादेशिक परिषद होती है, और अपने अधीन क्षेत्रों के लिए विधि बनाने की उनको शक्ति है। हमने कहा था ना कि ये एक स्वशासी परिषद है, तो स्वशासी कहने का कारण यही है कि इनको अपने ऊपर, ठीक है, अपने ऊपर कानून बनाने का अधिकार। भाई नगर पालिका भी तो बहुत सारे कानून हमारे लिए बनाती है कि नहीं बना, अठारह विषय बारहवीं अनुसूची में, तो इनको भी अपने ऊपर कानून बनाने का अधिकार है। वे भूमि, वन, नहर, ठीक है, उस इलाके की भूमि, वन, नहर, परिवर्ती खेती, गांव प्रशासन, संपत्ति की विरासत, विवाह या विवाह विच्छेद, तलाक, सामाजिक रूढ़ियां आदि विषयों पर विधि बना सकते हैं। समझ गए? इसको समझने के लिए आपको तिहत्तरवां या चौहत्तरवां संविधान संशोधन दिमाग में साथ में लेके चलना पड़ेगा। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में हमने देखा पंचायतों को उनतीस विषय दिए गए हैं, चौहत्तरवें संविधान संशोधन में नगरपालिकाओं को अठारह विषय दिए गए हैं। बस वैसे ही इनको भी कुछ मामले दिए गए हैं, हालांकि इनको वो मामले भी है जो उनके पास नहीं है। क्या ग्राम पंचायत, क्या आपकी नगरपालिका, पंचायत या नगरपालिकाएं विवाह विच्छेद को लेकर कानून बना सकती है? नहीं बना सकती। लेकिन इनको विवाह विच्छेद, तलाक जैसे मामलों में कानून बनाने का अधिकार भी है। यही तो चीज है जो अलग करती है भाई। अगर मान लो कि हम कह रहे हैं कि ये अलग है, तो अलग क्यों है? अगर इनको ये अधिकार दिए गए हैं कि आप अपने कानून बना सकते हो, शादी को लेकर भी, विवाह विच्छेद को, तलाक को लेकर भी, तो ही तो नए पंचायत और नगरपालिकाओं से अलग है, वरना पंचायतों में, नगरपालिकाओं में और इनमें अंतर क्या रहता? अंतर ही तो समझना है, अंतर ही तो पकड़ना है, क्योंकि अंतर नहीं होगा तो फिर तो सब सेम हो जाएगा। फिर तो मैं इनको तिहत्तर में पढ़ा दूंगा आपको या चौहत्तर में डाल दूंगा। तो इनको ये सारी चीजों पर कानून बनाने के अधिकार है, लेकिन एक प्रावधान है, राज्यपाल की स्वीकृति बहुत जरूरी है। कोई भी कानून ये अपने लिए इनमें से बनाए तो उसमें राज्यपाल की स्वीकृति जरूरी है, बिना राज्यपाल की स्वीकृति के कानून नहीं बन सकते। जिला और प्रादेशिक परिषद अपने अधीन क्षेत्रों में जनजातियों के आपसी मामलों के निपटारे के लिए ग्राम परिषद या न्यायालयों का गठन भी कर सकती है। मतलब अगर मान लीजिए वहां पर जैसे कोई विवाद है, है ना, या निर्णय करवाना हो, तो ऐसे चीजों के लिए ये अपने लिए न्यायालयों का गठन कर सकती है। इन मामलों में उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार का निर्धारण राज्यपाल द्वारा किया जाएगा। फिर जिला परिषद अपने जिले में प्राथमिक विद्यालय, औषधालय, बाजार, फेरी, मत्स्य क्षेत्र, सड़क आदि को स्थापित या निर्माण कर सकती है।
जिला परिषद अपने यहाँ पर स्कूल बनवा सकती है, प्राथमिक विद्यालय जिसे आप लोग कहते हैं, प्राइमरी स्कूल हो गया या कोई औषधालय अस्पतालय हो गया, बाजार या फेरी या ये जो चीजें हैं, इनको स्थापित करने का अधिकार भी जिला परिषद को है। ठीक है। फिर जिला परिषद साहूकारों पर नियंत्रण। भाई अंग्रेजों के काल से हमें एक बात तो समझ में आ गई, ये आपको पता है अंग्रेजों के काल में फेरी नहीं समझते। फेरी आपके यहाँ पर कभी कोई गली में, कॉलोनी में, मोहल्ले में फेरी वाले नहीं आए? सर पे सामान रख के चिल्लाते हुए, चटाई ले लो, ठीक है, या झाड़ू ले लो, छोटी मोटी घरेलू उपयोग की वस्तुएं लेके लोग बाग आते हैं कि नहीं आते हैं घर के बाहर कॉलोनियों में? अच्छा, अब आपको ये बात पता होगी कि अंग्रेजों के काल में बहुत सारे किसान विद्रोह भी हुए, बहुत सारे जनजाति विद्रोह भी हुए। अगर आप अंग्रेजों के काल में जनजाति विद्रोह पढ़ोगे तो जनजाति विद्रोह के कारण भी पढ़ोगे। जनजातियों ने विद्रोह क्यों किए थे पता है आपको? संथाल विद्रोह को ही ले लो। संथाल विद्रोह क्यों हुआ? संथाल विद्रोह इसलिए हुआ क्योंकि जैसे बाकी भू राजस्व पूरे भारत से अंग्रेज वसूल कर रहे थे, वैसा ही जनजातियों से भी वसूल करने लगे। अब जनजातियों को भी भू राजस्व देना पड़ता था, वो भी जमींदारों के अंडर में आ गए, मतलब जमींदारों को जो है भू राजस्व देना पड़ेगा, स्थायी बंदोबस्त जैसी चीजें लागू की गई। अब वो जनजाति लोग जो बेचारे हमेशा से अपनी व्यवस्था थी जिनकी, वो अपनी परंपरा से, अपनी कल्चर से चीजें करते आ रहे थे, उनकी संपत्ति पर सामूहिक अधिकार हुआ करता था, जंगल पर उनके परंपरागत अधिकार हुआ करते थे। मतलब अगर वो जंगल से कोई औषधि, कोई लकड़ी या कोई उत्पाद लेने जाएंगे तो वो किसी से पूछ के थोड़े ना जाएंगे। वो जंगल उनका घर है और वो जंगल ही उनकी संपत्ति है। जंगल पर उनके परंपरागत अधिकार है, किसी से लेने की जरूरत नहीं है। पर अंग्रेजों के लालच ने सब बिगाड़ दिया। अंग्रेजों के लालच ने इन जनजातियों से इनके अधिकार छीन लिए और इनको भी दूसरे किसानों की तरह महाजनों से, साहूकारों से कर्जा लेना पड़ा। इनके इलाकों में कई सारे महाजन, साहूकार पहुंच गए और जब वो कर्जा लेते थे तो फिर बाद में वही होता था, उनकी जमीनें जब्त कर ली जाती, बेदखल कर दिया जाता। आदिवासी जनजाति लोग भूखों मरने की कगार पर आ गए। यही कारण था कि आपको पता है कि भारत में कई सारी जनजातियों ने विद्रोह किया अंग्रेजों के खिलाफ। साहूकारों और महाजनों, ये सारे बाहरी लोगों को भगाना चाहते थे जो इनके इलाकों में घुस आए थे। आगे समझ में? तो वैसे ही साहूकारों पर नियंत्रण करना इस इलाके में बड़ा जरूरी है। तो हमारी सरकार ने क्या, जिला परिषद साहूकारों पर नियंत्रण और गैर जनजाति समुदाय के व्यापार पर विनियमन बना सकती। मतलब इनके इलाकों में कोई गैर जनजाति व्यक्ति आ जाए, इनके अधिकारों को खा जाए, इनका हक खा जाए, ये सरकार को मंजूर नहीं, ये संविधान को मंजूर नहीं। तो इनको ये अधिकार दिया गया है कि जिला परिषद इनको लेकर कानून बना सकती है, नियम बना सकती है। लेकिन ऐसे विनियमन के लिए राज्यपाल की स्वीकृति जरूरी है।
ठीक है, जिला और प्रादेशिक परिषद को भू राजस्व का आकलन और संग्रहण करने का अधिकार है। फिर यही परिषद तय करती है कि इस पूरे इलाके में जो है भू राजस्व कितना लगाया जाएगा, नहीं लगाया जाएगा, वो सब। कुछ विनिर्दिष्ट कर भी, कुछ टैक्सेस भी लगा सकती है जो इनको सौंपे गए हों, जो इनको दिए गए हों। संसद या राज्य विधानमंडल का अधिनियम स्वशासी जिले या स्वशासी प्रदेश में लागू नहीं होता है। सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि हमारी संसद या हमारा विधानसभा कोई भी कानून बनाए तो वो इन जिलों में, स्वशासी जिलों में लागू नहीं होता है, और अगर होता है तो अपवादों के साथ या फेरबदल के साथ। क्योंकि मैंने आपको तिहत्तर चौहत्तर में समझा चुका हूं मैं आपको कि कोई भी कानून इनमें लागू करने के लिए यहां पर या तो पहले परिवर्तन करना पड़ेगा, क्योंकि इनकी परिस्थिति थोड़ी सी अलग है। तो ये भी पॉइंट समझ में आ गया होगा आपको। लास्ट, राज्यपाल स्वशासी जिलों या परिषदों के प्रशासन की जांच और रिपोर्ट देने के लिए आयोग का गठन कर सकता है। राज्यपाल आयोग की सिफारिश पर इन परिषदों को विघटित भी कर सकता है। तो फिर आखिरी में इनके कामों की जांच करने के लिए और इन सारी चीजों के लिए राज्यपाल को यह अधिकार है कि वो एक आयोग का गठन कर सकता है और आयोग की रिपोर्ट पर वो इनको हटा भी सकता है, खत्म भी कर सकता है। मॉरल ऑफ द स्टोरी, कभी भी पांचवी और छठी अनुसूची से आपसे क्वेश्चन पूछे तो क्या बताइएगा? बस इतना बताइएगा कि भारत में कुछ विशेष क्षेत्र हैं जिन्हें अनुसूचित क्षेत्र या जनजातीय क्षेत्र कहते हैं, और इन इलाकों के प्राव जो है प्रशासन के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं भारत में। ठीक है, विशेष प्रावधान किए गए संविधान की पांचवी अनुसूची में, और चार राज्यों के लिए प्रावधान किए गए हैं संविधान की छठी अनुसूची में। पांचवी अनुसूची में मैंने आपको बताया कि एक जनजातीय सलाहकार परिषद होती है, छठी अनुसूची में स्वशासी जिला परिषद होती है। ये सब आप समझ गए होंगे, इनके विशेष अधिकार भी आप समझ गए होंगे। So now let's come to the next chapter, अध्याय 42, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। ठीक है, हमारा अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन वाला अध्याय यहां समाप्त होता है। और अब हम बात करेंगे भारत के संविधान के संवैधानिक संस्थाएं जो है ना, आप सभी को पता है कि भारत के संविधान में जो संवैधानिक संस्था है वो यहां से शुरू होती है। दरअसल कई सारे बच्चे एक क्वेश्चन बहुत बार पूछते रहते हैं और वो शायद इसलिए क्योंकि उन्हें क्लियर नहीं, संवैधानिक आयोग और गैर संवैधानिक आयोग में क्या अंतर है।
जैसे कई बार वो पढ़ते कुछ आयोग संवैधानिक है, कॉन्स्टिट्यूशनल है, और कुछ आयोग गैर संवैधानिक है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल है। सो डिफरेंस क्या है? सीधा सा डिफरेंस है भाई, जो आयोग संविधान के द्वारा गठित किए गए हैं, जिन आयोगों के बारे में आपको संविधान में कहीं भी मिल जाए, पहले अनुच्छेद से लेके आखिरी अनुच्छेद तक, किसी अनुसूची में कहीं भी अगर आपको किसी आयोग के बारे में मिल जाए तो वो आयोग एक संवैधानिक आयोग कहलाएगा। ठीक है, यदि उस आयोग के बारे में संविधान में कहीं जिक्र नहीं है, कहीं भी नहीं है, पूरे संविधान को छान लो, तो वो कहलाएगा गैर संवैधानिक आयोग। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये भारत के ही संविधान के अनुच्छेद 324 से 329 में आपको मिलेगा, तो ये क्या है? ये संवैधानिक आयोग है। या union public service commission UPSC, ये आपको संविधान में मिल जाएगा, ये भी एक संवैधानिक आयोग है। या अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग अनुच्छेद 338, 338 क में मिलेगा, पिछड़ा वर्ग आयोग 338 ख में मिलेगा। ये हो गए आपके संवैधानिक आयोग। गैर संवैधानिक आयोग जिनका संविधान में जिक्र नहीं है, जैसे मानवाधिकार आयोग, क्या भारत के संविधान के किसी अनुच्छेद में आपको मानवाधिकार आयोग के गठन का मिलेगा कुछ? नहीं है। या आपसे मान लीजिए कि सूचना आयोग बोल दे, केंद्रीय सतर्कता आयोग का बोल दे, ये जो आयोग है ना, ये आयोग संवैधानिक नहीं है, ये गैर संवैधानिक। नीति आयोग को ले लो। तो हम पढ़ेंगे यहां से संवैधानिक आयोग। अब बहुत सारे एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आते रहते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है, आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि निर्वाचन आयोग क्या है और ये क्या करता है। दरअसल भारत में जो चुनाव है, चाहे वो संसद के चुनाव हो गए, लोकसभा राज्यसभा के, राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव हो गए, विधान परिषदों के चुनाव हो गए, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव हो गए, ये सारे निर्वाचन कौन करता है? ये सारे निर्वाचन भारत में एक आयोग करवाता है और उस आयोग का, अब यहां पर एक और शब्द पूछा है, मैं फिर भी ये भी बता देता हूं आपको। एक होता है संवैधानिक, फिर वही चीज आ गई, बार बार मैं आपको पहले भी कई बार वैसे बता चुका हूं। एक होता है सांविधिक। देखो संवैधानिक का मतलब तो अभी मैंने आपको बताया, संवैधानिक का मतलब है कि जो संविधान द्वारा सृजित हो, बस इतना समझो, जो संविधान द्वारा सृजित हो या बनाया गया हो। सांविधिक क्या होता है? सांविधिक होता है जो किसी विधि के द्वारा, किसी विधि द्वारा, कानून द्वारा बनाया गया हो।
अब जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया और वो एग्जाम्पल था नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। अब मानव अधिकार आयोग संवैधानिक तो नहीं है, लेकिन क्या मानव अधिकार आयोग सांविधिक है? तो मानव अधिकार आयोग सांविधिक है इसलिए क्योंकि मानव अधिकार आयोग के लिए कानून बना हुआ है। ये किसी भी कानून से बना हुआ होगा ना अगर दूसरे भी, तो वो सांविधिक कहलाता है। जैसे राष्ट्रीय मानव अधिकार अधिनियम बना हुआ है, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम से आयोग बना हुआ है, तो ये एक सांविधिक आयोग कहलाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जैसे मान लीजिए कि यूपीएससी, यूपीएससी एक संवैधानिक आयोग है, तो क्या यूपीएससी एक सांविधिक आयोग भी है? ये भी कई सारे बच्चों के दिमाग में आता है। तो यूपीएससी एक संवैधानिक आयोग भी है और एक सांविधिक आयोग भी है। कारण इसलिए है क्योंकि संविधान भी तो एक विधि है, चाहे वो थोड़ी विशिष्ट है, खास है, पर है तो कानून। तो संवैधानिक आयोग जितने भी हैं सारे संवैधानिक आयोग सांविधिक भी कहलाएंगे। समझ गए? यदि कोई आयोग संवैधानिक है तो वो सांविधिक होगा ही, हमेशा ध्यान रखना, हमेशा सांविधिक भी माना जाएगा। लेकिन अगर कोई आयोग सांविधिक है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि वो संवैधानिक भी हो। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं, ठीक है, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जैसे मानवाधिकार अधिनियम, तो मानवाधिकार अधिनियम एक कानून है, तो मानवाधिकार आयोग एक सांविधिक आयोग है, पर यह संवैधानिक नहीं है क्योंकि संविधान में नहीं है। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे समझ में आया कि नहीं आया? तो हम क्या करेंगे, हम इसको ऐसे समझें कि जो किसी संवि-, जो कि संविधान द्वारा बनाए गए हैं वो संवैधानिक है, जो संविधान में नहीं है लेकिन दूसरे कानून से बनाए गए हैं वो सांविधिक है, और जो न संविधान के द्वारा बनाए गए हैं न किसी कानून द्वारा बनाए गए हैं वो कहलाते हैं गैर सांविधिक, गैर संवैधानिक। चलिए आपको यहां तक समझ में आ गया होगा, आगे चलें। निर्वाचन आयोग एक स्थायी और स्वतंत्र निकाय। सबसे पहले तो आपको ये मैंने बता दिया कि एक संवैधानिक आयोग है, इसका काम बड़ा महत्वपूर्ण है। अब खेल देखते हो ना, क्रिकेट, फुटबॉल वगैरह कोई भी, तो आपने देखा हो जैसे फुटबॉल में आपने एक रेफरी देखा होगा, क्रिकेट में आपने एक अंपायर देखा होगा। क्या जरूरत है उसकी? अंपायर की या रेफरी जैसे लोगों की जरूरत क्या है?
भाई जब भी दो टीमें आपस में खेल रही है, दो प्रतिद्वंद्वी आपस में लड़ रहे हैं, तो दोनों के बीच में विजेता कौन है या कौन, कभी मान लीजिए किसी भी मामले पे विवाद हो गया कि एक टीम बोल रही है कि आउट है और दूसरी टीम बोल रही है कि आउट नहीं है, तो ऐसे मुद्दे पर एक व्यक्ति चाहिए ना जो निष्पक्ष हो, जो न्यूट्रल हो, ना इसकी सुने ना उसकी सुने, वो जो निष्पक्ष हो वो बात कहे तो उसकी बात सभी स्वीकार कर ले। वैसे ही भारत में इलेक्शन करवाने के लिए भी एक ऐसी संस्था की जरूरत है जो निष्पक्ष हो। दुनिया के किसी भी कोने में चले जाइए, लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करती है? लोकतंत्र की स्वतंत्रता निर्भर करती है निष्पक्ष चुनाव पर। यदि चुनाव निष्पक्ष नहीं है, ठीक है, तो फिर आप देखेंगे कि वहां पर लोकतंत्र कभी सफल हो ही नहीं सकता। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और सबसे बड़े लोकतंत्र होने के नाते हमारी जिम्मेदारियां भी ज्यादा है और हम एक सफल लोकतंत्र भी हैं। इस देश को आजाद हुए को कितने साल हो गए, संविधान लागू हुए को बहत्तर साल हो गए। इन बहत्तर सालों में हमने कितने सारे इलेक्शन करवा दिए। हालांकि कई कमियां रही, कई दिक्कतें रही, आज भी हैं, पर फिर भी हमने सुधार किया है, अभी भी कर रहे हैं और काफी बेहतर प्रदर्शन हमने इस मामले में किया है। इस चीज का क्रेडिट किसको जाता है जानते हैं? इसका क्रेडिट जाता है भारत में इस संस्था को जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कहा जाता है। दरअसल संविधान बनाने वाले लोगों ने, आपको पता है कि सरकार के तीन अंग होते हैं, हमने कई बार पढ़ा, ठीक है। नॉर्मली आप कहते हो कि एक कार्यपालिका होती है, एक विधायिका होती है और एक न्यायपालिका होती है। लेकिन कुछ संस्थाएं ऐसी होती है जो सरकार के तीनों अंगों से स्वतंत्र होती है, अलग होती है। वो न कार्यपालिका में आती है, न विधायिका में आती है और न न्यायपालिका में आती है, लेकिन उनका रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किसमें आता है बताओ? क्या ये कार्यपालिका में आता है, क्या ये विधायिका में आता है या न्यायपालिका में आता है? ये पूरी तरह से अलग है, स्वतंत्र है। क्या यूपीएससी तीनों में से कहीं आता है? वो भी अलग है। क्या सीएजी आता है? वो भी अलग है। तो कुछ संस्थाएं बनाई जाती हैं जो कि सरकार से पूरी तरह अलग होती है, इसके किसी भी अंग से उसका कोई लेना देना नहीं, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बता दिया, सीएजी हो गया, यूपीएससी हो गया, निर्वाचन आयोग हो गया, तो ये एक स्वतंत्र और निष्पक्ष संस्था है पूरी तरह से। इसका गठन भारत, सबसे पहले तो आपको समझना है स्थायी, स्थायी का मतलब है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हमेशा भारत में आपको मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि गठन कर दिया फिर कार्यकाल खत्म हो गया तो कुछ समय तक खाली पड़ा हुआ, ऐसा नहीं होगा। स्वतंत्र है ये, किसी पार्टी, किसी जो है दल से, सरकार से, किसी पक्ष से इसका कोई लेना देना नहीं है। इसका गठन भारत के संविधान द्वारा किया गया है और किया गया है देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराने के उद्देश्य से। इसको बनाने का उद्देश्य तो आपको समझ में आ ही गया होगा।
इसको गठित करने का उद्देश्य आपको समझ में आ गया होगा कहां पर है। अगर कोई पूछे कि ये संविधान में कहां है तो आपको बताए संविधान का भाग पंद्रह, कौन सा भाग? ये सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा कि संविधान के किस किस जगह पर यह दिया गया। संविधान के भाग पंद्रह में अनुच्छेद है 324 से तीन सौ उनतीस तक, वो सारे प्रावधान इलेक्शन से जुड़े हुए हैं, निर्वाचन से जुड़े हुए हैं 324 से तीन सौ उनतीस तक। सबसे पहले 324 है। संविधान के अनुच्छेद 324 के अनुसार इस देश की संसद, संसद में दोनों आ गए, लोकसभा राज्यसभा दोनों आ गए। राज्य के विधानमंडल, विधानमंडल में भी दोनों आ गए। यहां देखो एक एक शब्द का अपना मतलब होता है। यहां विधानसभा नहीं लिखा है, समझ में आया? यहां विधानसभा नहीं लिखा है, यहां विधानमंडल लिखा है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि विधानमंडल और विधानसभा में क्या अंतर है, विधानसभा में सिर्फ विधानसभा अकेली आती है और विधानमंडल में विधानसभा विधान परिषद दोनों आती है। तो यदि किसी राज्य में द्विसदनीय विधायिका है, विधानसभा के साथ विधान परिषद भी है, जैसा कि छह राज्यों में है, तो विधान परिषद के चुनाव भी यही करवाएगा, अगर है तो, नहीं है तो कोई बात ही नहीं। तो विधानमंडल के, फिर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के पदों के निर्वाचन, इन सारे पदों पर निर्वाचन यही करवाता है। संचालन, निर्देशन, नियंत्रण की जिम्मेदारी एक चुनाव आयोग की है। यहां से इसका गठन होता है, यहां से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की उत्पत्ति होती है। आगे समझ में, उत्पत्ति कहां से हो रही है? दूसरी चीज, यहां से आपको एक बात समझ में आ रही होगी, क्या यहां पर पंचायतें लिखा हुआ है? क्या यहां नगर पालिका लिखा हुआ है? नहीं लिखा है। इसका मतलब है कि पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनाव से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, वो काम आपको पता है एक राज्य निर्वाचन आयोग होता है, वो करवाता है। तो चुनाव आयोग एक अखिल भारतीय संस्था है। वैसे अगर आप देखोगे ना तो ये संघीय प्रणाली के विपरीत बात है। संघीय प्रणाली में तो दोहरी व्यवस्था होनी चाहिए। भाई राज्यों के चुनाव तुम क्यों करवाओगे? एक जो भारत का इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो केंद्र के चुनाव करवाए, संसद के, राष्ट्रपति के करवाए, उपराष्ट्रपति के, विधानसभा के क्यों करवा रहा है? विधानसभाओं के निर्वाचन के लिए एक राज्य निर्वाचन आयोग होना चाहिए था। लेकिन चूंकि भारत में आपको पता है कि संघीय प्रणाली के साथ साथ एकल प्रणाली भी पाई जाती है, ये आप सब जानते हैं। हम तो बड़े अनोखे हैं यार इस मामले में, मतलब दुनिया में हमारा कोई तोड़ ही नहीं है, हमारे जैसा संविधान तो कोई बना ही नहीं पाया। हमने जो संविधान बनाया ना, मतलब हमने एक प्रकार से खिचड़ी बना दी है।
खिचड़ी कुछ ऐसी कि मतलब ये मीठी भी लग रही है, ये नमकीन भी लग रही है, इसमें हर तरह की दाल भी है, इसमें सब तरह के व्यंजन हमने डाल दिए, हमने सब्जियां भी डाल दी, ऐसी खिचड़ी हमने बना दी। तो ये जो संविधान है ना, ये संविधान अपने आप में बड़ा अनोखा है। और अनोखा संविधान इसीलिए क्योंकि इसकी विशेषताएं, इसके प्रावधान बड़े अनोखे। यहां पर आपको होना तो ये चाहिए था कि आपके पास केंद्र राज्य की अलग अलग इलेक्शन मशीनरी होनी चाहिए थी, पर हमने एक अखिल भारतीय संस्था बना दी। तो ये एक अखिल भारतीय संस्था है क्योंकि ये केंद्र और राज्य सरकार दोनों के लिए समान है। ऐसी और संस्थाओं के नाम पता है आपको? ऐसी और भी संस्थाएं हैं, ऐसी और भी संस्थाएं हैं, जैसे आपको पता है कि सीएजी, सीएजी केंद्र राज्य दोनों का ऑडिट करता है। ये आपको मिलेगा नहीं आमतौर पर, पर हमारे यहाँ पर ऐसी व्यवस्था है। हमारा तो न्यायपालिका भी एकीकृत है। उल्लेखनीय है कि राज्यों में होने वाले पंचायतों और निगम या नगरपालिकाओं के चुनाव से इस आयोग का कोई संबंध नहीं है। आपको एक बात ध्यान रखना है, कई सारे बच्चे एक गलतफहमी के शिकार होते हैं, उन्हें लगता है कि जो राज्य निर्वाचन आयोग है ना वो उसके भारत निर्वाचन आयोग के अधीन होता है, उसके अंडर में काम करता है। तो एक बात ध्यान रखना कि ये बिल्कुल अलग है, दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, है ना। इसके लिए भारत के संविधान में अलग राज्य निर्वाचन आयोगों की व्यवस्था की गई है और वो राज्य निर्वाचन आयोग इस इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से पूरी तरह से अलग है। इनका आपस में कहीं कहीं दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं। अब सबसे पहले तो आप समझे संविधान में संरचना क्या है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में कौन-कौन होता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में जो चुनाव आयुक्त वगैरह होते हैं वो कितने होते हैं, कैसे होते हैं। तो संविधान के अनुच्छेद 324 में चुनाव आयोग के बारे में देखो क्या लिखा हुआ। इस अनुच्छेद में लिखा है कि निर्वाचन आयोग जो है भारत का, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों से मिलकर बना होता है। सबसे पहली बात तो यह है, सबसे पहली बात तो यह है कि निर्वाचन आयोग में कौन होगा, संविधान का तो इस मामले में कोई क्लेरिफिकेशन नहीं है। मतलब संविधान नहीं बोलता कि एक है कि पांच होंगे कि दस होंगे कि छह होंगे, कुछ नहीं। संविधान में तो बस इतना लिखा है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा और कुछ अन्य आयुक्त होंगे, वो राष्ट्रपति तय करेंगे, इनसे मिलके और यह आयोग बनेगा। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। नियुक्त कौन करेगा? इनको नियुक्त करेंगे राष्ट्रपति, चाहे एक आयुक्त हो चाहे एक से ज्यादा हो, सबकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। जब कोई अन्य निर्वाचन आयुक्त इस प्रकार नियुक्त किया जाता है तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त इस आयोग के अध्यक्ष के रूप में काम करेगा।
अगला पॉइंट, अगर मान लें कि एक से ज्यादा आयुक्त है, एक से ज्यादा मान लीजिए कि चुनाव आयोग में कमिश्नर है, आयुक्त है, तो ऐसी स्थिति में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ना, जो आपका सीईसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, ये आयोग का अध्यक्ष हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर वो अकेला है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर एक से ज्यादा आयुक्त है तो ऐसी स्थिति में मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है इस आयोग का अध्यक्ष कहलाता है। फिर राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की सलाह पर प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति कर सकता है। अब देखो, हमने ये तो बड़ी आसानी से कह दिया कि भारत के निर्वाचन आयोग का राज्यों के निर्वाचन आयोग से कोई लेना देना नहीं, और मैंने आपको यह भी बोला है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही राज्यों के चुनाव कराता है, विधानसभा विधान परिषद। इस देश में 28 राज्य हैं। कितने राज्य हैं इस बात को तो आप सब जानते ही कि इस देश में 28 राज्य हैं, तो अकेला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बताओ क्या 28 राज्यों में चुनाव करा सकता है? क्या 28 के 28 राज्यों को अकेला संभाल सकता है? नहीं ना, इसको सहायता के लिए लोग चाहिए, तो वहां इसकी राज्यों में सहायता कौन करेगा? तो ये व्यवस्था है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति राज्यों में प्रादेशिक आयुक्त की नियुक्ति कर सकते हैं, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सहायता करेगा उसके काम में। निर्वाचन आयुक्तों और प्रादेशिक आयुक्तों की सेवा शर्तें और इनकी पदावधि राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित की जाएगी। मतलब संविधान में ये चीज भी फिक्स नहीं। अगर कोई आपसे पूछे कि संविधान में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का कार्यकाल कितना बताया गया है, तो आपको ये बताना है कि संविधान में तो फिक्स नहीं किया गया है कि इनका कार्यकाल कितना है, ये सब राष्ट्रपति तय करते हैं। ठीक है, 1950 से 15 अक्टूबर 1989 तक, जिस दिन संविधान लागू हुआ, 26 जनवरी 1950 से लेकर तो लगभग आप देखिएगा कि 40 साल तक, 1989 तक इस देश में सिर्फ एक ही व्यक्ति निर्वाचन आयोग में रहा, मतलब एक आयुक्त बस। निर्वाचन आयोग में एक आयुक्त हुआ करता था, एक कमिश्नर हुआ करता था, बस मेन आदमी एक ही आदमी था। लेकिन अब क्या हुआ कि आपने सुना होगा कि भारत में वोट डालने की एज कम कर दी गई अचानक से।
यहां तक भारत में वोट डालने की एज 21 साल हुआ करती थी, मतलब 21 साल से नीचे का व्यक्ति, कम उम्र का व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता था। ये आप में से बहुत सारे बच्चे जानते होंगे कि आजादी के बाद जब हमने सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दिया तो हमने 21 वर्ष की आयु रखी थी। 21 साल से कम उम्र का व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता था। लेकिन अब क्या हुआ कि जब हमें लगा कि अब सब कुछ ठीक हो गया है, अब हमारे यहाँ पर काफी संसाधन आ चुके हैं, तो हमने वोट डालने की एज थोड़ी सी कम कर दी। और हमने, आपने एक संविधान संशोधन सुना होगा, इकसठवां, इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा हमने वोट डालने की जो आयु है वो 21 से घटा के 18 कर दी। और फिर हमने क्या किया, हमने लोगों को और लोगों को वोट डालने का अधिकार दे दिया। मतदान करने की आयु को 21 से घटा के जब हमने 18 कर दिया तो फिर हमारे देश में अचानक से बहुत सारे वोटर्स बढ़ गए, बहुत सारे। मतलब आप सोचिए कि 18 से 21 वाले जो लोग पहले वोट नहीं डाल सकते थे वो भी डाल सकते थे। तो अचानक से एक प्रकार से भारत में बहुत ज्यादा काम जो है इलेक्शन कमीशन का बढ़ गया। अब अकेले आयुक्त की बस की बात तो ये थी नहीं, ठीक है, अकेले आयुक्त की बस की बात ये थी नहीं। तो भारत के राष्ट्रपति को तो वैसे ही मैंने आपसे कहा कि अधिकार है कि वो चाहे तो और भी आयुक्त का नियुक्त कर ले। तो राष्ट्रपति ने क्या किया, उन्होंने एक आयुक्त के अलावा दो और कर दिए। तो पहली बार भारत का इलेक्शन कमीशन बहुसदस्यीय हो गया और इसमें हो गए टोटल तीन सदस्य, एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य आयुक्तों को मिलाकर हमारे कितने हो गए, हमारे कुल तीन आयुक्त हो गए। पहली बार ये पूछा जाता है, पहली बार निर्वाचन आयोग भारत का एक सदस्य से बहुसदस्यीय कब हुआ? तो बहुसदस्यीय पहली बार ये हो गया 1989 में भारत के राष्ट्रपति ने आयोग के काम के भार को कम करने के लिए दो और निर्वाचन आयुक्तों को नियुक्त कर दिया। इसके बाद यह आयोग बहुसदस्यीय संस्था के रूप में काम करने लगा। अब आपको लग रहा होगा कि अच्छा, तब से लेके आज तक निर्वाचन आयोग बहुसदस्यीय है, निर्वाचन आयोग में तीन सदस्य हैं, पर ऐसा नहीं है। हमने कुछ समय के बाद फिर चेंज कर लिया, हमने तीन को फिर एक कर दिया। कुछ समय के बाद हमने निर्वाचन आयोग को फिर से एकल सदस्य बना दिया। 1990 में उन दो निर्वाचन आयुक्त के पद को फिर से समाप्त कर दिया। मतलब ये बहुत जल्दी जल्दी हुआ। 1989 तक निर्वाचन आयोग में सिर्फ एक आयुक्त हुआ करता था, 89 में हमने दो और करके तीन कर दिए और 90 में हमने फिर से वो दो खत्म कर दी। मतलब निर्वाचन आयोग में फिर एक हो गया, दो को फिर हटा दिया गया।
और स्थिति की जो है वो एक बार फिर से पहले की तरह हो गई, परंतु फिर गड़बड़ हो गई। 1993 में हमने फिर से दो निर्वाचन आयुक्त और बढ़ा दिए। जनसंख्या भी बढ़ रही थी, तिहत्तरवां संविधान चौहत्तरवां संविधान संशोधन हो गया था, तो भारत में पंचायती राज और नगरपालिका आ गई थी, तो एक राज्य निर्वाचन आयोग भी आ गया था। ऐसी स्थिति में हमने फिर से जो है निर्वाचन आयोग को बहुसदस्यीय कर दिया। तो निर्वाचन आयोग के बारे में आपको क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा कि पूछ क्या रहा है। देखो क्या होगा, आपसे अगर ऐसा क्वेश्चन पूछे कि निर्वाचन आयोग पहली बार बहुसदस्यीय कब हुआ, इसका आंसर होगा 1989। अगर आपसे पूछे कि निर्वाचन आयोग कब से भारत में अभी बहुसदस्यीय चला रहा है, इसका आंसर होगा 1993। 93 से लेकर आज तक फिर से ये बहुसदस्यीय है। तो हमने दो निर्वाचन आयुक्त को और नियुक्त कर दिया और फॉर्मूला फिर से वही बन गया वन प्लस टू, और हमारे निर्वाचन आयोग में तीन आयुक्त हो गए। इसके बाद से लेके आज तक हमने फिर परिवर्तन नहीं किया है। ये बहुसदस्यीय जो है आयोग के तौर पर काम कर रहा है। इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त है और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं इंग्लिश में, सीईसी। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त हो गए हैं। इनके पास शक्तियां एक समान होती। आपको ये बात ध्यान रखना है कि अगर कोई आपसे पूछे कि इनमें अंतर क्या है, भाई आपके पास तीन आयुक्त है, उसमें एक मुख्य है, अंतर कुछ नहीं है। आपको ऐसा लगता होगा कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को ज्यादा सैलरी दी जाती होगी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को जो है ज्यादा अधिकार होंगे, कहीं नहीं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दोनों आयुक्त तीनों की शक्तियां बराबर हैं, समान वेतन, भत्ता, सुविधा सब समान, एक जैसा, ठीक है। इनकी शक्तियां समान हैं, इनके वेतन, इनका भत्ता, दूसरे जो लाभ है वो भी एक समान है, और ये सब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान होते हैं। मतलब सुप्रीम कोर्ट के जज को कितना वेतन मिलता है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को ढाई लाख रुपया प्रति माह मिलता है, चीफ जस्टिस को दो लाख अस्सी हजार और अन्य जजों को ढाई लाख, तो इनको तीनों को ढाई लाख रुपया प्रति माह मिलता है। लेकिन अंतर है, है ना, वो आपने चित्र तो बहुत देखे होंगे जिसमें आपको दो चित्र दिख दिए जाते हैं, उनमें अंतर ढूंढना होते, पूरे एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, पर बहुत गहराई से छानबीन करने के बाद कुछ अंतर निकल आते हैं। तो चित्र तो ये भी पूरे दोनों एक जैसे ही हैं, लेकिन इसमें गहराई से ढूंढने पे अंतर भी आपको मिल जाएगा। अंतर है हटाने का। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना अलग प्रक्रिया है, बहुत मुश्किल है, और अन्य निर्वाचन आयुक्तों को हटाना बड़ा आसान है।
ठीक है, तो यहाँ पर हमने दोनों चित्र समान होते हुए भी अंतर तो ढूंढ ही लिया, और अंतर क्या है? अंतर है हटाने का। समझ में आया? कई बार मैंने आपसे कहा है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को यदि हटाना हो तो उसको हटाने की प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट के जज के जैसी है। सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज, सीएजी को जैसे हटाया जाता है ना, उसी प्रक्रिया से मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाएंगे। मतलब संसद के दोनों सदनों से विशेष बहुमत से पारित कराओ, फिर राष्ट्रपति की साइन करवाओ। ऐसा दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों के मामले में नहीं है। समझ गए? अन्य निर्वाचन आयुक्तों के मामले में देखो, ऐसी स्थिति में जब मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों के बीच विचार में मतभेद हो जाए, अब मान लो कि ये तीन लोग हैं, आपस में लड़ाई हो सकती है, मतभेद हो सकता है, तो फैसला बहुमत से लिया जाएगा। मतलब तीनों में से दो सदस्य जिस तरफ होंगे, चाहे वो अध्यक्ष हो या ना हो, तीनों आयुक्त में से जो दो आयुक्त एक तरफ होंगे उसको जो है फिर निर्णय लिया जाएगा, बहुमत के आधार पर लिया जाएगा। कार्यकाल होता है छह साल या पैंसठ वर्ष। एक बात ध्यान रखना, संविधान में नहीं है लेकिन फिक्स कर दिया गया हमने, वैसे आपको पता होगा छह साल या पैंसठ वर्ष। मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो, अन्य निर्वाचन आयुक्त हो, तीनों का कार्यकाल बराबर है। ये छह साल या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो जाए तक पद धारण करते हैं। ये मामला आपको समझ में आ जाता होगा, छह साल या पैंसठ साल जो पहले हो जाए। मतलब अगर नियुक्ति के बाद व्यक्ति पैंसठ साल का हो गया तो रिटायर हो जाएगा, भले कार्यकाल कितने भी साल का हुआ, दो साल, तीन साल, एक साल। और अगर मान लीजिए कि छह साल हो गए हैं पर अभी भी पैंसठ का नहीं हुआ है तो भी रिटायर हो जाएगा। तो जो पहले हो तब तक। फिर इसके अलावा किसी भी समय वो त्यागपत्र दे सकते हैं। ये तो खैर अपनी मनमर्जी का काम है। कोई भी निर्वाचन आयुक्त तीनों में से किसी भी समय अपना पद छोड़ सकता है, इस्तीफा दे सकता है, त्यागपत्र दे सकता है और हट सकता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे स्वतंत्रता की। चलिए यहां से हम लोग अगले session में पढ़ेंगे अब, है ना। आज के लिए यहीं तक रखते हैं, आप लोगों को भी थोड़ा सा आराम मिल जाए। अगले session में निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता, इसकी शक्तियां और फिर दूसरा आयोग जो होगा वो हम लोग देखेंगे। लाइक करिएगा लेकिन, ठीक है, आप लोगों को मैंने कई बार कहा है कि session को छोड़ने से पहले जाते जाते लाइक करना ना भूलें, इतनी मेहनत आपके लिए हम लोग करते हैं। शेयर करिएगा और कमेंट में फीडबैक भी दे सकते हैं, आपको अच्छा लगा है session, नहीं लगा है, समझ में आया नहीं आया तो आप बता सकते हैं। और इसी के साथ आपको पता है कि रात को दस बजे, अभी भी कई सारे बच्चे नहीं आ रहे हैं, बहुत सारे बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है। दस बजे जियोग्राफी का फाउंडेशन कोर्स चलता है Unacademy की एप्लीकेशन पर मेरा, और अच्छी बात यह कि ये फ्री है, मतलब ऐसा नहीं कि उसके लिए आपको कोई पैसा देना पड़ेगा, ये एकदम फ्री है। आप में से कोई भी कहीं भी बैठ के उस session को ज्वाइन कर सकता है। अनअकैडमी की लर्निंग एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से और वहां से आप लोग जो है देख सकते हैं 10 से 11 बजे तक। अभी क्लास सिक्स्थ की पृथ्वी हमारा आवास हमारी एनसीईआरटी चल रही है, जिसमें हमारा थर्ड चैप्टर जो है कल स्टार्ट हुआ है। अभी यात्रा शुरू हुई है, अभी यात्रा बहुत लंबी जाएगी। 6 7 8 9 10 11 सारी जियोग्राफी की एनसीईआरटी अगर आप करना चाहें, अभी हमारे पास अगले साल के लिए समय है, तो उस समय का उपयोग करते हुए अपने बेस को, अपनी नींव को मजबूत करिए। कई सारे बच्चों को लगता है पता है कि हमें सब आता है, वो कई बार बहुत सारे टॉपिक्स को अंडर एस्टिमेट, जैसे अक्षांश देशांश, कल मैंने अक्षांश देशांश पढ़ाया और उसके 2-3 क्वेश्चन भी लोगों को नहीं आए अच्छे से, ठीक है। तो अगर आप बहुत सॉलिड प्रिपरेशन करना चाहते हैं जियोग्राफी की, तो रात को 10 बजे वाले उस फाउंडेशन बैच को, कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं और अच्छी बात है फ्री में। करना क्या है मुझे बताओ, आपको अनअकैडमी की एप्लीकेशन डाउनलोड करके 10 बजे लाइव आ जाना है बस। और अगर आप अनअकैडमी का Subscription लेना चाहें तो फिर आपको ये रेफरल कोड यूज करना है सी के लाइव। जब भी जो भी जैसा भी Subscription अनअकैडमी का आप या आपके जानने पहचानने में कोई ले तो C K L I V E referral code उसको बताइए, आप खुद भी यूज कीजिए, इससे 10% डिस्काउंट भी मिलेगा, मेरा आपको पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगा, ठीक है। तो हम फिर मिलेंगे आप सभी से अगली बार, परसों 12 बजे मुलाकात होगी फिर से। तब तक के लिए बने रहिए। Thank you very much guys, thank you very much, thanks for watching, take care, bye, जय हिंद, लेट्स क्रैक इट।